हम संवर जाएंगे। हाँ जी, हाँ, किसका? ओहो ओहो एहे आहा हा हा। चलिए भाई आ जाएंगे सभी लोग, स्वागत है सभी का। आ जाओ जाने जाना, ओ ओ जाने जाना, ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए। भैया जल्दी डलवाओ, जल्दी साढ़े दस बजे डलाई दिया करो लिंक, बोलने की फोन लगाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। Okay love you too, bye. हम संवर जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो। ओ कुड़ी मैनू कहंदी मैनू जुत्ती लै दे सोहणिया, मैं कहना गोरिए ना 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 गोरिए, ओ दिन चमके नू तरसदे रैंदे सोहणिया। मुझसे भी आज मुझको मिला दे, देखूं कारवां में तू है कि नहीं, तेरे आस पास मैं हूँ और मेरे पास तू है कि नहीं। चलिए आ जाइए, आ जाएंगे सभी लोग। स्वागत है आप सभी का, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय सिया राम, जय जय सिया राम। शुरू करेंगे, आ जाइए। सर एक क्वेश्चन था सीपीसी में, उसमें पूछा था which doctrine help to prevent multiple case of cause of action. Res sub judice लिखेंगे कि रेस जुडिकेटा कि दोनों लिखेंगे? आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ।
कुणाल वैसे रेस जुडिकेटा आना है बट रेस सब जुडाइज भी लिख सकते हो आप, मतलब दोनों भी लिख सकते हो आप, कहने का मतलब ये है कुणाल। चलिए आ जाओ, ऑडियो लेक्चर मैंने बोला है ना संडे को मिलेंगे, फिर हर दिन एक ही चीज, हर दिन एक ही चीज, हर दिन एक ही चीज। संडे को मैंने कहा ना मिल जाएंगे तो मिल जाएंगे, मेरा वचन ही है शासन। चलिए आ जाओ, यूनिक के hand writing notes, hand written notes. अबे वो हैंड होता है अंशिका सिंगल, उसने लिखा है गैंड रिटन नोट्स। <laughs> हैंड रिटन होता है वो। अंशिका क्या लिखती है यार। चलिए ओके आइए। <laughs> मैं एक दो मिनट के लिए हैरान हो गया कौन से नोट्स हैं भाई, मुझे ही नहीं पता। चलो आ जाओ, ओके गुड मॉर्निंग, शुरू कर रहे हैं। राधे राधे भैया, आ जाओ सारे, बोल सांचे दरबार की जय। चलिए ओके ओके, जय श्री राम, जय श्री राम। आ जाइए भैया, शुरू कर रहे हैं इंडियन पीनल कोड का सेक्शन 403। आ जाइए, चलिए यहां से एक बार रिवाइज करवा देता हूं। कॉन्स्पिरेसी यहीं से कर लेते हैं एक बार रिवाइज जल्दी से, कम ऑन, फटाफट आंसर आने चाहिए फटाफट। कौन कौन से केस में डेथ की सजा हो सकती है? मर्डर, डकैती with murder, waging war against government of India, abetting mutiny actually committed, giving or fabricating false evidence upon which innocent person suffers death, abatement of suicide by minor or insane person, attempted murder by a life convict. क्या बात है, क्या बात है। ये सब केसेस में कौन सी सजा है? डेथ। उसको कहते हैं कैपिटल पनिशमेंट। क्या कहते हैं लाला? कैपिटल पनिशमेंट कहते हैं। बोलो हाँ या ना? वंडरफुल दोस्तों। चलिए नेक्स्ट है, पीपल ध्यान देंगे, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी क्या है? तो when two or more person agree to do or cause to be done any act which is illegal or act which is not illegal but by illegal means, this is known as criminal conspiracy, but there should be an act in pursuance of agreement. याद है क्या? सोना सोना लग रहा है कि सोना सोना लग रहा है? सुना सुना कि सुना सुना? सुना सुना तो अच्छी बात है। दो या दो से ज्यादा लोग अग्रीमेंट करते हैं कि करेंगे या कर देते हैं कोई भी इलीगल काम या फिर काम जो इलीगल नहीं है बट इलीगल तरीके से करने का अग्रीमेंट करते हैं, उसे हम क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी कहते हैं। लेकिन सिर्फ अग्रीमेंट होने से कॉन्स्पिरेसी नहीं होगी, कोई कार्य करना पड़ेगा, हाँ या ना? यह है सेक्शन 120A। 120B में इसकी बताई गई है पनिशमेंट। अगर आपने कंस्पिरेसी की है ऐसी चीज की जिसमें डेथ हो सकती है, इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ हो सकती है, या फिर दो या दो से ज्यादा साल की रिगरस इंप्रिजनमेंट हो सकती है, तो जिसने कंस्पिरेसी किया उसको सेम सजा मिलेगी जैसे कि उसी ने वो ऑफेंस किया है। इसके अलावा किसी ऑफेंस में वो कंस्पिरेसी करता है तो ऐसे केस में उसको छह महीने की जेल या फाइन या दोनों। यस और नो पीपल?
ओके पीपल, सानिया कहती है सर मेरा भी एक क्वेश्चन है, प्रिपरेशन 4 केसेस में पनिशमेंट क्या होगी? प्रिपरेशन के वो 4 केसेस में पनिशमेंट क्या होगी? प्राची और जिसने भी ये क्वेश्चन पूछा है कि प्रिपरेशन के वो 4 केसेस में पनिशमेंट क्या होगी, वो आपको नहीं है कोर्स में, आपको सिर्फ ये है कि पनिशमेंट कौन कौन से 4 केस में पनिशेबल है, बस आपको यही याद रखना है, ठीक है। वो हर चीज की अलग पनिशमेंट है। चलो आ जाओ, ओके आइए भाई आगे बढ़ते हैं। चलिए लेट्स बिगिन पीपल। नेक्स्ट है भैया, ध्यान देना, एक्सक्यूज मी, अब आना है, हमने शुरू करना है 403 से, ठीक है भैया। कहां से शुरू करना है लाला? 403। जितना मैं बोलूंगा उतना अच्छे से लर्न करते चलेंगे, आपका काम होते चलेगा पूरा अच्छे से, बढ़िया। आ जाओ लाला, सेक्शन 403 JIGL में सेक्शन लर्न, हाँ जहां पे मैं बोलूंगा वहां लर्न करना है सेक्शन, ठीक है। ओके आ जाओ, अभी ध्यान से सुनेंगे सभी लोग बेटा। सेक्शन 403 बात करता है डिसऑनेस्ट मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी। बोलो किसकी बात करते हैं बेटा? डिसऑनेस्ट मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी, चोरी, हिंदी में बोलूं तो चोरी। चोरी का सेक्शन है 403। ये क्या कहता है? जब भी कोई व्यक्ति मिसअप्रोप्रिएट करता है, मतलब चोरी करता है, या फिर मिसअप्रोप्रिएट मतलब चोरी करके उसे बेच देता है, कन्वर्ट कर लेता है, कन्वर्ट मतलब किसी का सामान खुद रख लेता है, या तो मिसअप्रोप्रिएट करता है या तो कन्वर्जन करता है, किसी का सामान लेके बेच देता है या तो खुद रख लेता है, डिसऑनेस्ट इंटेंशन से। What do you mean by dishonest intention से? गलत इंटेंशन के साथ में, और प्रॉपर्टी मूवेबल होगी। देखो चोरी मूवेबल चीज की हो सकती है ना यार, ऐसी चीज बिल्डिंग की चोरी कर सकते हो, बिल्डिंग के पेपर की कर सकते हो, वो मूवेबल है, लेकिन बिल्डिंग की कर सकते हो ना, जमीन की कर सकते हो ना। मूवेबल चीज ही चोरी हो सकती है, इमूवेबल चीज को कहां लेके जाओगे चोर के? बात समझ रहे हैं? सो याद रखना सेक्शन 403 कहता है कि अगर आप मिसअप्रोप्रिएट करते हैं, कन्वर्ट करते हैं डिसऑनेस्टली कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी, तो ऐसे केस में 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है लाला? 2 साल की जेल या फाइन या दो। बहुत सिंपल सी सजा है, कोई बहुत भारी सजा दे नहीं रहे आपको। 2 साल की जेल या फाइन या दोनों, ठीक है। मतलब चोरी करने की सजा कितनी है लाला? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। बोलो हाँ या ना, ठीक है, यस और नो, इजी है। सो याद रखना अगर आप कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी को मिसअप्रोप्रिएट करते हैं, कन्वर्ट करते हैं डिसऑनेस्ट इंटेंशन से, तो उसकी सजा है 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। So if any person misappropriate और कन्वर्ट द प्रॉपर्टी, ठीक है, dishonestly any movable property, then he is punishable with imprisonment of 2 years और फाइन और बोथ। यस और नो पीपल? तो याद रखना जो भी व्यक्ति डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट करेगा, प्रॉपर्टी को कन्वर्ट करेगा खुद के यूज के लिए, कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी को डिसऑनेस्टली, सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। अगर आपको सेक्शन 403 आया, पूछेंगे उसका असेंशियल्स ही, आपको असेंशियल्स ही याद रखना है कि भैया कोई भी प्रॉपर्टी को मिसअप्रोप्रिएट करते हैं या कन्वर्ट करते हैं, डिसऑनेस्टली करते हैं और मूवेबल प्रॉपर्टी होती है, 3 पॉइंट याद रखना है। जय हिंद जय भारत, बस।
बस। और पनिशमेंट, पनिशमेंट कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। फिर से बोलो, दो साल की जेल या फाइन या, सेक्शन कौन सा है? फोर जीरो थ्री। चोरी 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 दो तरीके से होती है, या तो किसी का सामान खुद रख लेना या सामान लेके बेच देना। सामान लेके बेच दिया मिस एप्रोप्रिएशन, खुद रख लिया कन्वर्जन। बोलो हाँ या ना, यस और नो। कैसे, किस इंटेंशन से? डिसऑनेस्ट इंटेंशन से। प्रॉपर्टी कौन सी है? मूवेबल। अब इसमें बड़े सारे इलस्ट्रेशन एग्जांपल्स हैं जिससे केस लॉस बनते हैं, वो सारे केस लॉस हमने आज करने हैं। ध्यान देंगे सभी लोग, प्लीज सभी लोग ध्यान देंगे। Every one of you now will concentrate. और जितने भी लोग ऑनलाइन लेक्चर देखते हैं दोस्तों, कमेंट ना करके ध्यान इस पे दिया करो ना लाला। चलिए ओके, आ जाओ जल्दी से। फैमिली के मेंबर्स ने लीगल आए बेचा, सबने साजिश। वर्षा जी अगर एक क्राइम में अगर किसी के साथ जुड़ के करे, लाइक आप क्राइम कर रहे हो मैं आपका साथ दे दूं, तो वो कॉन्स्पिरेसी में ही आएगा, याद रखना इस बात को। लेकिन हाँ, आपने क्राइम कर दिया है, करने के बाद मैं आपको सिर्फ प्रोटेक्ट करूं तो वो कॉन्स्पिरेसी में नहीं आएगा। लाइक आपने क्राइम कर लिया और उसके बाद मैंने आपको शरण दे दिया मेरे घर पे कि आ जाओ कोई नहीं मेरे घर पे छुप जाओ, वो कॉन्स्पिरेसी में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि क्राइम करने का अग्रीमेंट कॉन्स्पिरेसी है, क्राइम करने के बाद किसी का साथ देना कॉन्स्पिरेसी नहीं है, उसकी अलग सजा है। लेकिन वो कॉन्स्पिरेसी में कब आता है? जब आपने अग्रीमेंट किया कि साथ में मिलकर क्राइम करेंगे और कर देते हो। बात समझ रहे हैं? ओके, अब ध्यान से सुनना, चोरी के कुछ इलस्ट्रेशंस हैं, ध्यान देंगे सभी लोग। आप आए मेरे घर पे, आप आए मेरे घर पे और लेके चले गए मेरा फोन, ये सोच के ये आपका फोन है। जैसे कल आशीष सर के साथ हुआ, आशीष सर मेरा फोन लेके चले गए, उनको लगा ये आशीष सर का फोन है क्योंकि दोनों का सेम सेम है, तो आशीष सर को लगा ये आशीष सर का फोन है, आशीष सर लेके चले गए। क्या ये चोरी है? क्या आशीष सर को दो साल की जेल या फाइन या दोनों होना चाहिए? No, because he was in a good faith कि उनका फोन है, हाँ या ना? लेकिन अच्छा लेके चले गए कि उन्हें लगा कि ये आशीष सर का फोन है। बाद में हुआ क्या कि उन्हें पता चला आइला ये तो मेरा फोन है ही नहीं, ये तो मोदी सर का फोन है। फिर सर ने बेच दिया, तो 403 अट्रैक्ट हो जाएगा, तो 403 अट्रैक्ट हो जाएगा, दो साल की जेल या फाइन या दोनों। पहला इलस्ट्रेशन यही है, बस याद रखना है। केस लॉ आया तो समझ लेना, ऑनेस्ट है तो सजा नहीं है, डिसऑनेस्ट है सजा है, बात खत्म है यहीं पे, हाँ या ना? चलिए दूसरा देखते हैं। आप मेरी लाइब्रेरी में आए, आप मेरी लाइब्रेरी में आए और मेरी एक आ, सामा सूत्र की बुक पड़ी हुई थी। कौन सी? नो, इट्स सामा सूत्र। सो मेरी एक सामा सूत्र की बुक पड़ी हुई थी, आपने बोला ये बुक हमारे काम की है, ये बुक में तो हमें मजा आएगा पढ़ के। आपने वो बुक लेके चले गए सामा सूत्र की और बोले तो हमको मोदी सर थोड़ी मना करेंगे ये बुक ले जाने से। तो क्या ये चोरी है? ना, क्योंकि आपने ये सोच के लेके कि मोदी सर थोड़ी बुक कोई बुक पढ़ने से मना करेंगे हमें, ये तो अच्छा, मोदी सर बोलेंगे अच्छा ज्ञान है सबको मिलना चाहिए, तो हम, हमने लेके चले गए। अब जब आप में बुक लेके आ गए घर पे अपने, उसके बाद में आपने वो बुक बेच दी, क्या अब चोरी है? यस, अब 403 अट्रैक्ट हो जाएगा। बात समझ रहे हैं आप लोग? Wonderful people. नेक्स्ट है, दो लोग जॉइंट ओनर हैं, अब्बर सर और मेरा एक ही घोड़ा, अब्बर सर और मेरा हॉर्स, Don't laugh. Abbar sir और मेरा एक ही घोड़ा, ऐसा नहीं हो सकता है, हॉर्स की बात हो रही है चमनो। तो अब्बर सर और मेरा एक ही हॉर्स है। अब, अब मैंने वो हॉर्स अब्बर सर से बिना पूछे बेच दिया और अब्बर सर को पैसे भी नहीं दिया, क्या 403 अट्रैक्ट होगा? यस। समझ रहे हैं आप? जब जब नियत में खोट होगा ना 403 अट्रैक्ट होगा। जब जब नियत में खोट होगा 403 अट्रैक्ट होगा। और जब जब नियत सच्ची होगी 403 आपकी बच, मतलब कि वो होगी, मतलब बचोगे उससे। क्या हो गया? आप बचोगे। आप नियत सही होनी चाहिए। क्या सही होनी चाहिए? नियत। ठीक है, नेक्स्ट है, आ जाओ। नेक्स्ट है, आपको रास्ते में, आपको रास्ते में मान लीजिए से फॉर एग्जांपल कोई यू नो मान लीजिए कि रास्ते में पड़ा हुआ आपको, हमारी क्लास में ऑनलाइन स्टूडेंट है प्राची, प्राची का आपको पर्स मिल गया रास्ते में पड़ा हुआ, प्राची का पड़ा हुआ क्या मिल गया? पर्स रास्ते में। अब आपको पता चला हाय राम ये तो प्राची का है, आपने उठा लिया कि प्राची को दे देंगे, आपने उठा लिया पर्स कि प्राची को दे देंगे, तो ये चोरी नहीं है। लेकिन प्राची को नहीं दिया तो चोरी है, समझ रहे हैं? तो ये वाला एग्जांपल है। फिर मान लीजिए आपको रास्ते में पड़ा हुआ पर्स दिखा, आपको ये नहीं पता किसका है, आपने पर्स देखा तो पता चला है ये तो प्राची का है, बाद में पता चला, पहले नहीं था, बाद में पता चला प्राची का, आपने उठा लिया कि दे देंगे, लेकिन बाद में नहीं दिया तो भी चोरी है। अच्छा, आपको रास्ते में पड़ा हुआ पर्स मिला, पता ही नहीं है किसका है, आपने सीधा उसको उठा के बेच दिया तो भी चोरी है। लॉ कहता है आपका, आपकी ऑब्लिगेशन है कि आपको ओनर को ढूंढना है और आपको उसको पे-, उसको चीज देनी है। अगर आप ये नहीं करते तो भी 403 अट्रैक्ट होगा। आप समझ रहे हैं कब कब 403 अट्रैक्ट हो रहा है? जब जब नियत में खोट है, है ना जी? बात समझ रहे हैं? सो आई होप सो इलस्ट्रेशन सारे क्लियर हैं, कोई दिक्कत इसमें होनी नहीं चाहिए। बोलो हाँ या ना? Wonderful people, wonderful people, wonderful people. Next है, ध्यान देना, एक केस था, केस का नाम था बागीराम डोम वर्सेस अबर डोम। बोलो कौन सा केस था? बागीराम डोम वर्सेस अबर डोम। अब इसमें क्या डिसाइड किया कि अगर कोई चीज आपके पास इनोसेंटली तरीके से है, मतलब नियत सही है आपकी, लेकिन बाद में वो फ्रॉडुलेंट हो जाए तो भी 403 अट्रैक्ट होता है। सर एग्जांपल दो, एग्जांपल देता हूं आपको कि मान लीजिए मैं आपके घर से एक कार लेके आ गया, ये सोच के कि आप मना नहीं करोगे, बाद में आपको बता दिया मेरे पास कार है, जब मांगोगे दे दूंगा, जब मांगोगे दे दूंगा। तुमने बोला ठीक है sir, Modi sir, okay sir, आप पे भरोसा है, आप दे दोगे हमारी कार जब मांगेंगे। बाद में तुमने मांगे, मैं दे ही नहीं रहा हूं, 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 दे ही नहीं रहा हूं। तो पहले जब मेरे पास कार थी वो कैसी थी? इनोसेंटली, लेकिन बाद में अब वो कैसी हो गई है? फ्रॉडुलेंट। तो 403 अट्रैक्ट होगा, यस, है ना। कई बार ऐसा होता है आप दोस्त के घर चले गए, आपको कोई चीज अच्छी लगी, आप ले आए, बोले जब मांगेगा दे देंगे, तो ये इनो-, इनोसेंट तरीके से है, 403 अट्रैक्ट नहीं हो रहा है अभी, क्योंकि अभी दोनों गुड फेथ में काम कर रहे हैं। लेकिन अगर वो सामने वाला मांगे और तुम उसको ना दो तो 403 अट्रैक्ट होगा। मांगने पे देना पड़-, पड़ेगा, जब मांगे तो देना पड़ेगा, ठीक है। बागीराम डोम, अरे यस और नो, चाहिए नहीं होता, देना पड़ेगा होता है। चलिए ओके आ जाओ।
अभी नेक्स्ट है उधार वर्सेस स्टेट ऑफ झारखंड। कौन सा है? उधार वर्सेस स्टेट ऑफ झारखंड। अब इसमें क्या हुआ ध्यान देना, there was one contractor, there was one principal and there was one sub contractor. Principal ने काम दिया कॉन्ट्रैक्टर को, बोला मेरा बाथरूम बना दो। क्या बना दो? मेरा बाथरूम बना दो, मतलब एक नंबर बाथरूम बनाओ। कॉन्ट्रैक्टर बोला बन जाएगा, एक लाख रुपए लगेंगे। प्रिंसिपल ने कॉन्ट्रैक्टर को काम दे दिया, कॉन्ट्रैक्टर थोड़ा सा बिजी था तो कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को काम दे दिया, सब कॉन्ट्रैक्टर तू बाथरूम बना दे। सब कॉन्ट्रैक्टर बोला बन जाएगा, अस्सी हजार रुपए लगेंगे। बाथरूम बन, बना दिया सब कॉन्ट्रैक्टर ने। प्रिंसिपल ने पैसे दिया कॉन्ट्रैक्टर को, प्रिंसिपल को बाथरूम मिल गया, उसने पैसे भी दे दिए, लेकिन कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को पैसा नहीं दिया। ठीक है, कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को पैसा नहीं दिया, कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को पैसा नहीं दिया। Sub contractor saying this is a 403, this is dishonest misappropriation of property. Sub contractor is saying चोरी का केस है, चोरी का केस है, चोर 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 चोर, कॉन्ट्रैक्टर चोर केस कर रहा है। या आपको बताना है क्या ये 403 क्रिमिनल केस है कि breach of contract civil case है? सो डिसाइड हुआ ये breach of contract civil case है, इसमें कोई प्रॉपर्टी चुराई थोड़ी गई है भैया, कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच किया है कॉन्ट्रैक्टर ने, तेरे को पैसा ना देके, सिविल कोर्ट में केस होगा, हाँ या ना? अगर तुमने क्लास लगाई और हम पढ़ाए ना तो सिविल कोर्ट का केस है ना लाला, अगर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है तो हाँ या ना। लेकिन अगर डिसऑनेस्ट इंटेंशन स्टार्टिंग से ही थी तो वो क्रिमिनल केस में आता है। वैसे जैसे हम सबने आपको इंटेंशन ही थी आपका पैसा लेके भागना है तो वो क्रिमिनल केस बनता है, लेकिन उससे अगर सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दे, इंटेंशन पहले परफॉर्म करने की थी बट कर नहीं पाए, तो वो कौन सा केस बनता है? Breach of contract civil case. यहां पे सेम हुआ, प्रिंसिपल ने पैसा दिया कॉन्ट्रैक्टर को, बाथरूम बनाने का काम लिया था कॉन्ट्रैक्टर ने, कॉन्ट्रैक्टर ने वो काम सब कॉन्ट्रैक्टर को दिया, सब कॉन्ट्रैक्टर ने बाथरूम बनाया भी, बट अब प्रिंसिपल का सब कॉन्ट्रैक्टर से कोई लेना देना नहीं है। प्रिंसिपल ने कॉन्ट्रैक्टर को पैसे दिया, नक्की हो गया वो। अब कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को पैसे नहीं दिया तो इसमें भैया प्रिंसिपल की क्या गलती है? और वैसे भी यहाँ पे प्रिंसिपल ने जो पैसे दिए कॉन्ट्रैक्टर, वो सब कॉन्ट्रैक्टर को देने के लिए थोड़ी दिए थे, जो चोरी का केस लगा रहे हो, उसने तो कॉन्ट्रैक्टर को ही दिए थे, उसने तो काम कॉन्ट्रैक्टर को ही दिया था। कॉन्ट्रैक्टर ने सब कॉन्ट्रैक्टर को नहीं दिया, वो उनके कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हुआ है। क्या ब्रीच हुआ उनका? Contract. So this totally case of a civil nature, ये सिविल नेचर का केस है, यही डिसाइड हुआ। बोलो हाँ या ना? ओके सर, कल का लेक्चर पब्लिक कर दो ना प्लीज, मेरा मिस हो गया था। चलिए ओके, आइए सर, मैं आपकी वजह से ग्रुप 1 40 मार्क्स के साथ क्लियर किया, very good, proud of you, love you too. 401 नहीं 204, बहुत बढ़िया। तो डॉट पास में निकला है भाई एकदम, ऐसे जैसे बाउंड्री को टच करते हैं यूँ करके, ऐसा पास हुआ है तू, है कबड्डी में ऐसा लाइन टच करते हैं ना, बस भगवान। चलिए आइए नेक्स्ट है मोहम्मद अली वर्सेस स्टेट। कौन सा बोलिए? मोहम्मद अली वर्सेस स्टेट। आइए now what is Mohammad Ali versus state, ध्यान देना सब लोग, ठीक है। मोहम्मद अली वर्सेस स्टेट क्या है लाला, ध्यान देना भैया, समझिए बात को। मेरे पास बिल नहीं है इस जैकेट का, तो क्या चोरी की है? मेरे पास इस चश्मे का बिल नहीं है तो चोरी का है? मेरे पास ये माइक का बिल नहीं है तो चोरी का है? अबे सालो, तो ये चोरी का नहीं है। ये डिसाइड हुआ मोहम्मद अली वर्सेस स्टेट में। किसमें डिसाइड हुआ? मोहम्मद अली वर्सेस स्टेट। बोलो हाँ या ना? गुड। तो याद रखना, अगर कोई चीज का बिल नहीं है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो चीज चोरी की है। अगर कोई चीज का बिल नहीं है इसका यह मतलब नहीं है कि वो चोरी की है, समझ रहे हैं? बस इतना याद रखना। 403 था, बोलो क्या था ये? 403। मेरे को 403 के असेंशियल्स याद करके दो अब भी। क्या करते हैं 403 में? मिसअप्रोप्रिएशन या conversion of movable property dishonestly. सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। बताओ कितनी सजा है? 2 साल की जेल या फाइन। चोरी की सजा कितनी? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। बोलो हाँ या ना? एक ही नंबर, बस आपको ये असेंशियल याद रखना है। समझ में आया क्या? अगर 403 पूछा, ठोक बजा के लिखना कि there is a misappropriation और conversion of property, property is movable property and misappropriation or conversion is done dishonestly, punishment is 2 year imprisonment or fine or both. जय हिंद जय भारत। केस लॉ इसमें से आ सकता है, केस लॉ इसमें से आ सकता है और 2 बार आया भी हुआ है। इस चैप्टर से केस लॉ बड़े आते हैं, तो हर पेपर में आपको एक केस लॉ दिखता है। बस आप चलो मैं क्वेश्चन पूछूँगा, आंसर देना, ठीक है? देखते हैं आप में से कौन दे पाता है answer. Okay let's have a look people. चलिए सुनना ध्यान से। A takes property belonging to Z out of Z possession in a good faith, believing at the time he takes it that property belongs to himself. Is this a criminal misappropriation of property? फिर से बोलूं, A takes the property belonging to Z out of Z possession in good faith, believing at the time when he takes it that property belongs to himself. A ने Z के पास से प्रॉपर्टी लिया ये सोच के कि प्रॉपर्टी उसी की है, गुड फेथ में, क्या ये क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी लगेगा केस की नहीं लगेगा?
लगेगा नहीं लगेगा? क्यों नहीं लगेगा? गुड फेथ में है, लेकिन आफ्टरवर्ड ही मिसअप्रोप्रिएटेड डिसऑनेस्टली तो लगेगा। ये सेम क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। लाइब्रेरी में भी सेम होता है। लाइब्रेरी मतलब अगर मैं आपसे कोई चीज लेके आ जाऊं ये सोच के कि आप मना थोड़ी करोगे तो वो चोरी नहीं है, लेकिन बाद में अगर मैं बेच दूं तो चोरी है, ठीक है। नेक्स्ट है 404। कोई व्यक्ति मर गया और उसके मरने के बाद हमने उसकी चीज ले ली तो 404 अट्रैक्ट होगा। समझिए, से फॉर एग्जांपल कि भाई साहब अब मान लीजिए कि हमारी क्लास में यहाँ पे बैठा हुआ है श्रवण, श्रवण मर गया, श्रवण जो है वो मर गया, बैठे बैठे उसको चक्कर आ गए, मर गया, तुरंत ऑन द स्पॉट डेथ हो गई, ठीक है। जैसे ये मर चुका है एक जन, कौन है ये, कौन मर गया, कहाँ है, मैच डॉट कॉम है क्या? अच्छा ठीक है, ध्यान देना। तो श्रवण जैन मर गया, कौन हो गया? श्रवण जैन जो है वो क्या हो गया, मर गया। जब श्रवण जैन मरा तो हुआ क्या, हम गए उसके पास, उसका जो पॉकेट में पैसे वैसे थे, ठीक है, वॉलेट था, घड़ी थी, मोबाइल था, आईफोन है भाई के पास में, आईफोन, स्मार्ट वॉच, चांदी का ब्रेसलेट, ठीक है, सोने की चैन, ठीक है, तो ये, ये ईयरफोन सब इन हमने उठाए और हम लेके भाग गए। तो लॉ कहता है अगर से आप ऐसी चीज करते हैं किसी के मरने के पश्चात, मतलब मरने के बाद आप ऐसी हरकत कर रहे हैं, तो ऐसे केस में आपको सजा मिलेगी 3 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है लाला? So if any person is deceased, deceased माने मर गया है, and any person is deceased and you dishonestly misappropriate or convert his property dishonestly, in such a cases you will be punishable with imprisonment of 3 years. कितने साल की सजा है? 3 साल की सजा है चाचा, 3 साल। शर्म नहीं आती, इंसान मर गया और तुम उसके मरने के दुख मनाने के बजाय उसकी सामान लेके भाग रहे हो उसका। हाँ, शर्म, शर्मनाक दुनिया हो गई है, शर्मनाक। कलयुग, कलयुग नहीं, घोर कलयुग। सो भैया याद रखना, अगर कोई व्यक्ति डिसीज्ड, if any person is deceased and you misappropriate his property और convert to his own use his property dishonestly, then in such a cases you will be punishable with imprisonment of 3 years. And if such act is done by clerk or servant, अगर यही काम क्लर्क या सर्वेंट करे तो 7 वर्ष, 7 वर्ष, कितने? 7 वर्ष, 7 वर्ष काल कोठरी की सजा। कौन सी सजा? काल कोठरी की सजा, माने जेल की सजा, 7 वर्ष। याद रखना, ओए कम कर ज्यादा कर, कम कर ज्यादा कर, बंद कर। क्यों?
ठंडी बज रही है तो मौदा ऐसी जगह जाके बैठ जा गर्मी हो। चलिए आइए, अभी ध्यान से सुनना सारे। तो सेक्शन 404 क्या कहता है? 404 कहता है कोई व्यक्ति मर गया, मर गया ना, ना, ला ला, एक दिन मर जाएगा कुत्ते की, मैं बस आगे नहीं बोलना, आगे नहीं बोलना, बस बस बस। अभी ध्यान देंगे, एक व्यक्ति डिसीज था, एक व्यक्ति अभी एक व्यक्ति डिसीज था, एक व्यक्ति कौन था? डिसीज था। डिसीज माने मर गया था। आपने उसकी प्रॉपर्टी मिसअप्रोप्रिएट कर ली, कन्वर्ट कर ली to your own use dishonestly. कैसे किए बेटा? सजा कितनी है? दो, सॉरी तीन साल की जेल। कितनी? तीन साल की जेल। वंडरफुल। अच्छा, क्लर्क या सर्वेंट ने सेम कांड किया तो सात साल की जेल। कितने की जेल? सात साल की जेल। चलिए वंडरफुल। रमेश कहता है शादी कब है आपकी? बस बेटा आज रात को है। चलिए आ जाओ, इजी है। ओके नेक्स्ट है 405, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। देखो 403 क्या था? मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी, उसमें हम जाते थे कहीं पे और चोरी करके आते थे। 403 में याद रखना कौन चोरी करता था? हम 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 हम। मैंने ये करवा रहा हूं, चमन आदमी। अभी ध्यान देना सभी लोग, सुनिए। सो बेसिकली ध्यान देंगे सभी लोग। दोस्तों चोरी में क्या होता था, आप खुद जाते थे और सामान चोर के लेके आते थे, या रास्ते में पड़ा मिल जाता था। मतलब आप एक्ट करते थे खुद से चोरी करने के लिए। मतलब यहाँ पे क्रिमिनल जो है उसकी मेहनत होती थी। लाइक मैं अगर तुम्हारे घर से कोई सामान चोर के लेके आता हूँ तो उसमें मेरी मेहनत है भाई, बराबर है, मेरी मेहनत है ना भाई। मैं गया, चोरी किया, लेके आया, कोई देख ना ले। कभी चोरी की हो लाइफ में? किया? घर से तो किया ही होगा, किया ही होगा यार। पापा की पेंट से पैसे ना निकाले हो या ऊपर वाली जेब से, ऐसा हो ही नहीं सकता। नहीं। मम्मा के पर्स से नहीं। बड़े शरीफ बच्चे हो। अभी ध्यान देंगे, आ जाइए। अच्छा सुनिए ध्यान से, ओके। अरे सुनो यार, छपड़ छपड़। अभी ध्यान देना, 403 में आप खुद से एक्ट करते थे, वहीं 405 में मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आहा आहा आहा, सामने वाला आएगा बोलेगा ले भाई, मतलब आ बैल मुझे मार, उड़ता तीर अपनी, समझ रहे हो ना। Criminal breach of trust is like उड़ता तीर। अब समझाते हैं उड़ता तीर कैसे है ये। आशीष सर आए मेरे पास, आशीष सर ने बोले बेटा सुनना, ये मेरा आईपैड ले ले, ये मेरा आईफोन ले ले बेटा, ये मेरी गाड़ी ले ले, ये मेरा बंगला ले ले बेटा, और सुनना बेटा मैं ना पांच दिन बाद वापिस आऊंगा तब मुझे वापिस दे देना। पांच दिन बाद हम तो उड़ गए, उड़ गए, उड़ गए, हमने सब कुछ बेच बाच के नक्की करके चले गए भैया कहीं और। सो दैट्स आशीष सर ने क्या ले लिया, उड़ता तीर।
अब यहाँ पे मैंने मेरा मेरे को उस भैया बात समझिए, मेरे को काम करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, मेरे को मेहनत की जरूरत नहीं है, सामने वाला खुद आएगा और अपनी चीज आपको देके जाएगा। बात समझिए आप, एकदम सिंपल है, बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है, समझिए बात को। Criminal breach of trust is very simple. इसमें क्या होगा, कोई व्यक्ति भरोसे से तुम्हारे को अपनी चीज देगा और तुम उसके भरोसे की, समझ रहे हो ना, मतलब मैं भरोसे से तुम्हारे गोडाउन में मेरा सोफा रख के गया कि ये सोफा मैं लेके जाऊंगा दस दिन बाद, दस दिन बाद आया तो सोफा गायब है, तुमने बेच बाच के नक्की कर दिया। तुम बोले तुम कौन, तुम तो जानते ही नहीं है कैसा सोफा, कौन सा सोफा, कहाँ का सोफा, कैसा सोफा। सो यहां पे मैंने अपने भरोसे की वाट लगवा दिया। बात समझ रहे हैं, मैंने भरोसा किया था तुम पे और तुम भरोसे वाले ही, हम्म, तेरा घर है ये, हैं, टपरी पे बैठा है, क्यों बेवकूफ आदमी। <clears throat> अभी ध्यान देना, आ जाओ, अभी ध्यान से सुनना। क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट ना, जो बताइए क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट क्या है, सारे ध्यान से सुनना, क्या है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भैया, तो ध्यान देना सभी लोग। इसमें आपको याद रखना है इंग्रेडिएंट्स, क्या याद रखना है, इंग्रेडिएंट्स। ना व्हाट इज इंग्रेडिएंट्स, ध्यान से सुनना सारे, सभी लोग ध्यान से सुनना। इंग्रेडिएंट्स क्या है, सभी लोग ध्यान से सुनना लाला। आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, अक्यूज मतलब जिसपे इल्जाम लगाए, is entrusted with the property. Entrusted means, entrusted मतलब क्या होता है, उसको दे के जाते हैं कोई प्रॉपर्टी, उसके उसको दे के जाते हैं कोई प्रॉपर्टी। डोमिनेशन मतलब उसके पास रहती है। लाइक से फॉर एग्जांपल आप आए मोदी, मेरे को बोला मोदी सर ये पकड़ लो ना हमारा फोन, पकड़ लो ना हमारा फोन। मैं कहा ठीक है बेटा कोई नहीं, दे के जाओ। सात दिन बाद बोले वापस ले देंगे सर। बोला ठीक है मैं दे दो के जाओ, सात दिन तक संभाल के रखूंगा तुम्हारा फोन। मैंने ध्यान से सुनिएगा, एंट्रस्ट अक्यूज जो है, अक्यूज मतलब मैं, मेरे को डोमिनेशन दिए आपने कोई चीज की, मुझे दे के गए आप। एंट्रस्ट मतलब भरोसे से, ट्रस्ट मतलब भरोसे से कोई प्रॉपर्टी देके गए, है ना। या तो मैं क्या कर रहा हूं, उस प्रॉपर्टी को यूज कर रहा हूं खुद ही, या तो फिर मैं क्या कर रहा हूं, उसे डिसऑनेस्टली डिस्पोज कर रहा हूं। डिस्पोज मतलब बेच रहा हूं, या तो मैं उसे यूज कर रहा हूं या तो बेच दे रहा हूं, डिस्पोज कर दे रहा हूं। I am violating either law और ईदर कॉन्ट्रैक्ट। या तो मैं कोई लॉ तोड़ रहा हूं या तो मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट तोड़ रहा हूं। मैं लायबल हूं under criminal breach of trust. समझिए बात को। आपने मुझे बोला मोदी सर आप हमारे वसीयत के एग्जीक्यूटर बन जाओ, ये सब हमारी दौलत शोहरत जो है हमारे घर वालों के नाम कर देना। मैंने सब अपने नाम कर लिया। क्या है ये? क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। बात समझ आए? Criminal breach of trust. So accused is entrusted with the property, he has a domination over it, he use such property dishonestly और dispose it, either he violates the law और द कॉन्ट्रैक्ट। इतनी पॉइंट्स याद रखने। फिर से बोलता हूं, accused is entrusted with the property, he has a domination over it, ठीक है, he use such property dishonestly और dispose such property, either he violate the law और द कॉन्ट्रैक्ट। बस इतने पॉइंट याद रखने हैं, बस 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 बस, ज्यादा आपसे मैं मेहनत नहीं करवा रहा हूं। The accused is entrusted with the property और हैविंग अ डोमिनेशन ओवर इट। बोलो क्या?
Accused is entrusted with the property or having domination over it. फिर से बोलो, accused is entrusted with the property or having domination over it. The accused must use the property or dispose the property dishonestly. बोलो, accused must use the property or dispose the property dishonestly. Either he violate the law or the contract. बोलो, either he violate the law or the contract. Either he violate the law or the contract. या तो वो लॉ तोड़ता है या तो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ता है। याद रहेगा? समझ आ रहा है? देखो, accused is entrusted with the property or having domination over it. He either use the property or dispose the property dishonestly. He either violate the law or the contract. That's it. Accused is entrusted with the property or having domination over it. He either use the property or dispose it dishonestly, है ना, he violates the law or the contract. ये है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। बोलिए क्या है ये? Criminal breach of trust. फिर से बोलो, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। फिर से बोलिए क्या बेटा? Criminal breach of trust. Sir ये सीपीसी में नहीं आना चाहिए। क्या बोल रहा है ये करण? हाँ क्या हो गया बेटा? ए करण क्या हो गया? चलिए आइए, कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ। अभी ध्यान से सुनना, एक केस था इसमें प्रतिभा रानी वर्सेस सूरज कुमार। प्रतिभा रानी वर्सेस सूरज कुमार था। एक बहू रहती है, बहू जाती है सास ससुर के पास में, बोलती है सासू माँ, क्या बोलती है? सासू माँ मेरी दौलत भी ले लो, मेरी शोहरत भी ले लो। क्या बोलती है? मेरी दौलत भी ले लो, मेरी शोहरत भी ले लो, मेरे गहने भी ले लो, मेरी बाली भी ले लो, मेरे झुमके भी ले लो। कंगन बच गए क्या? <laughs> ठीक है, कंग। अच्छा ध्यान से सुनना, सो सासू माँ को सब दे देती है। एक बहू रहती है वो सासू माँ को अपना सब सामान दे देती है, सासू माँ को और ससुर जी को भी, ठीक है। <laughs> अरे हंस क्यों रहे हो? अबे गहने की बात हो रही है, सब गंदी सोच। एक, एक सा बहू होती है जो सास ससुर को अपने गहने दे देती है, ठीक है, इन लॉस को अपने क्या दे देती है? गहने, और बोलती है जब भी जरूरत होगी मैं ले लूंगी आपसे, आप रखिए संभाल के, जब भी जरूरत होगी मैं ले लूंगी। फिर जाती है एक दिन वो ससुर जी के पास, ससुर जी को बोलती है, ससुर जी को कि ससुर जी याद करो मैंने आपको दो साल पहले मेरे गहने दिए थे, अब आज मैंने गहने मैं वापस लेने आई हूं, मुझे मेरे गहने दो। ससुर जी क्या बोलते हैं? पहली फुर्सत में निकल। ससुर जी अग्री नहीं होते देने के लिए। ससुर जी बोलते हैं तूने कोई गहने वहने दिए नहीं है, कुछ नहीं मिला हमारे को, कोई गहने तेरे को वापस नहीं मिलेंगे। तो ये माना गया कि this is what criminal breach of trust. तो ये क्या केस हुआ, ध्यान से सुनना। एक स्त्रीधन, स्त्रीधन माने जो लड़की ने अपने मायके से लेके आई है, गिफ्ट के तौर पे उसके पिताजी ने दिए होंगे, और वो उसने अपने इन लॉज को दे दी और इन लॉज ने उसे मिसअप्रोप्रिएट कर दिया, तो माना गया इन लॉज क्या लायबल होंगे 405 में? यस, इन लॉज 405 में लायबल होंगे। भैया ऐसे नहीं करना चाहिए, है ना। कोई कोई स्त्री अपने स्त्रीधन लाई है और सास ससुर उसको हड़प ले या पति हड़प ले, तो ये गलत बात है। तो भैया दिस लायबल है in laws under 405। लायबल कहां पे लायबल? अंडर, अंडर 405, ठीक है, under what? 405। Under 405 who is liable? Who is liable under 405? तो याद रखना जो सास ससुर हैं, इन लॉज हैं, they are liable under 405। There was a same case Surya Lakshmi cotton mills versus Rajveer industries. इसमें क्या हुआ, एक व्यक्ति ने, मैंने ऐसे फॉर एग्जांपल आपको ब्लैंक चेक दिया, बोला यार सोमिल मंगलानी के नाम पे, सोमिल मंगलानी का नाम लिखना और जमा करा देना। तुमने अपना नाम लिख के जमा करा दिया, क्या किया? Criminal breach of trust. क्या किया? Criminal breach of trust. क्या किया बोलो? Criminal breach of trust. मेरे भरोसे की, ठीक है, है ना। सो याद रखना तुमने क्या किया बोलिए? Criminal breach of trust. Easy है बेटा। सो याद रखें Surya Lakshmi cotton mills versus Rajveer industry में डिसाइड हुआ। अब इसमें और भी एग्जांपल हैं, जैसे कि मान लीजिए मैंने, आप मेरे विल के एग्जीक्यूटर थे, मेरे वसीयत के एग्जीक्यूटर थे आप, मैंने आपको बोला था बेटा मेरी जायदाद मेरे सारे स्टूडेंट्स के नाम कर देना बेटा, मैं बस वही है मेरे दुनिया में और कोई नहीं है मेरा, मैं कहा, पूरी मेरी जितनी जायदाद है पांच दस हजार की, पूरी मेरे किसके नाम कर देना? स्टूडेंट्स के नाम कर देना, और तो ज्यादा कुछ है नहीं बेटा हमारे पास, गरीब के पास। मैं कहा, जितनी जायदाद है पांच दस हजार की पूरे बच्चों के नाम कर देना। तुमने उसमें भी, उसमें भी काड़ी कर दी, सब अपने नाम कर लिया। क्या किया? Criminal breach of trust. Same मान लीजिए ए गया था जेड के वेयर हाउस में, उसने अपना फर्नीचर रख दिया, बोला वापसी में ले लूंगा, बाद में जब वापसी में पहुंचा तो फर्नीचर गायब है, ये क्या हो गया? Criminal breach of trust. उसी तरीके से आप एक पब्लिक ऑफिसर हैं, आपके पास पब्लिक मनी है, मान लीजिए आप सरकार के गल्ले पे बैठते हैं, सरकार के पास बहुत पैसा आता है, लेकिन फॉर एग्जांपल आप टोल नाके पे बैठते हैं, आजकल तो चलो फास्टैग आ गया, लेकिन मान लो कैश आता है वहां फिर भी है बहुत, कई लोग अभी भी लेट लतीफ है जिन्होंने फास्टैग नहीं लगाया तो वो देते हैं पैसा, या जिनका रिचार्ज खत्म हो जाए वो भी देके जाते हैं पैसा, बराबर। तो आप बैठते हैं टोल नाके के गल्ले पे, आपके पास बहुत पैसा आया, आप एक दिन पूरा पैसा लेके फरार हो गए, आपने क्या किया? Criminal breach of trust. क्या किया आपने? Criminal breach of trust. समझ रहे हैं? तो इन ऑल these cases जब आपको कोई चीज भरोसे से सौंपी जा रही है और आप सामने वाले के भरोसा तोड़ दें और उसकी प्रॉपर्टी को या तो डिस्पोज कर दें या तो खुद यूज कर ले, तो you are liable under 405 which is criminal breach of trust. Wonderful people, essentials याद रखना, the accused have accused is entrusted with the property और having a domination over it, he use the property और dispose the property dishonest dishonestly and either he violate the law or the contract. So याद रहेगा बेटा। चलिए वंडरफुल। नेक्स्ट है 406, सॉरी सॉरी इसमें है पनिशमेंट्स। क्या है बेटा? पनिशमेंट्स। पनिशमेंट क्या, ध्यान देना, आग, ये पनिशमेंट इंपॉर्टेंट है सब। अगर क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया है पब्लिक सर्वेंट ने, यानी सरकारी कोई नौकर ने, बैंकर ने, आपके बैंक में आपने पैसे रखे थे, बैंक वाले फरार हो गए सब लेके, या फिर कोई फैक्टर मतलब एजेंट ने, ब्रोकर मतलब आपका, आपको सभी को पता है ब्रोकर कौन है, मैंने ब्रोकर को पैसे दिया, जा भाई सेलर को दे के आ जा ये पैसे, वो खुद लेके भाग गया। या फिर अटर्नी है, अटर्नी मतलब आपके बिहाफ में जो काम कर रहा है, आपका, आपके बिहाफ में जो काम कर रहा है, लीगल एजेंट बोलो आप, आपके बिहाफ में जो आपका काम कर रहा है इज अटर्नी, या फिर आपका एजेंट। अगर ये लोग क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करते हैं तो इनको इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ है। क्या है बेटा? इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ या imprisonment for ten years and fine. Imprisonment for life या imprisonment for ten years and fine. अगर यही criminal breach of trust clerk या सर्वेंट करते हैं तो सात साल की जेल और फाइन। क्या है साथ में? सात साल की जेल और फाइन। अगर यही क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करते हैं वेयर हाउस कीपर वार्फिंगर, मतलब वेयर हाउस वाले करते हैं, तो सात साल की जेल और फाइन। इनके अलावा कोई करता है, गर्लफ्रेंड करती है, बॉयफ्रेंड करता है, कोई भी करता है इनके अलावा, तो तीन साल की जेल या फाइन या दोनों। बोलो कितना? तीन साल की जेल या फाइन या दोनों। तीन साल की जेल या फाइन या दोनों। देख लीजिए एक बार, public servant, banker, merchant, factor, broker, attorney, agent करे तो इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ या imprisonment for ten years and fine. अगर यही क्लर्क या सर्वेंट करे तो seven years imprisonment and fine. अगर यही वार्फिंगर, वेयर हाउस कीपर करे तो seven year imprisonment and fine. और इनके अलावा कोई करे तो थ्री इयर्स की जेल और फाइन और बोथ। अच्छा, आप एग्जाम में जेल वर्ड यूज नहीं करोगे, आप यूज करोगे इंप्रिजनमेंट। क्या यूज करोगे? इंप्रिजनमेंट, बराबर है। सो आप इंप्रिजनमेंट यूज करोगे, जेल वर्ड आप यूज नहीं करोगे। वो हम बोलने के लिए बोल देते हैं, इजी पड़े, लेकिन आप एग्जाम में वर्ड जो यूज करेंगे वो इंप्रिजनमेंट ही करेंगे, राइट पीपल? फैक्टर क्या होता है? Is a kind of agent, आपके बिहाफ में जो आपके गुड्स की बाइंग एंड सेलिंग करता है, इज अ फैक्टर। हाँ हाँ, लेकिन आप यही लिखो, बोलते हैं। चलिए याद रखना। सो यस, इजी है बेटा। फोर जीरो फाइव कौन सा था? फोर जीरो फाइव। चलिए वंडरफुल। फोर जीरो फाइव किसी ने बढ़िया पूछा, निहाल ने पूछा कि सर ये मूवेबल और इमूवेबल दोनों में एप्लीकेबल है? आंसर इज यस, क्योंकि भैया क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट तो इमूवेबल प्रॉपर्टी का हो सकता है। कैसे हो सकता है सर? मैंने आपको बोला था ये प्रॉपर्टी सोमिल मंगलानी को बेच दो मेरे पावर ऑफ अटॉर्नी बन के, आपने अपने रिश्तेदार को बेच दिया, तो ये आपने इमूवेबल प्रॉपर्टी में किया, तो criminal breach of trust immovable property में भी हो सकता है। चोरी नहीं हो सकती इमूवेबल प्रॉपर्टी में, लेकिन criminal breach of trust immovable property में हो सकता है। So this section is applicable to movable as well as immovable property. बात समझ रहे हैं? बहुत बढ़िया निहाल बेटा, अच्छा क्वेश्चन था आपका, वेरी गुड। सर मैं कह रहा था ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सीपीसी में आना चाहिए ना। हाँ फिर ठीक है करण, ओके, तो ये मत बोला कर, ऐसा लिखा कर पूरा, वेरी गुड। चलिए आइए, एक केस था Bagga Singh versus state of Punjab. कौन ने बोलो? एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट खास मेरे को लगता नहीं है, बट फिर भी सुन लीजिए क्या हुआ। Bagga Singh versus state of Punjab, what exactly happened? Bagga Singh was a taxation clerk. इसके पास पैसा आता था, टैक्स कलेक्ट करता था बंदा म्युनिसिपल कमेटी में। अब हुआ क्या, इसके पास पैसा आया, पैसा आया, पैसा आया, भाई साहब ने सरकार के पास वो पैसा जमा ही नहीं करा है। इस पे इल्जाम लगाया है भाई पांच महीने से पैसा जमा नहीं कराया तूने, बग्गा क्या कर रहा है ये? बग्गा बोला ए मैं तो मदन लाल को दे दिया था। बग्गा क्या बोला, मैंने किसको दे दिया था?
मदन लाल को जो को अक्यूज्ड है उस पर भी इल्जाम लगा हुआ है। बग्गा ने पांच महीने तक सरकार का पैसा सरकार को नहीं लौटाया। जब बग्गा पे इल्जाम लगा, बग्गा बोला मैं तो मदन मदन को दे दिया था, मदन लाल को, उससे पूछो। मदन लाल पे भी इल्जाम लगा था, वो भी को अक्यूज था। मदन लाल से पूछा क्या, मदन लाल का ट्रायल हुआ, मदन लाल निर्दोष पाया गया, मदन लाल निर्दोष पाया गया। मदन लाल ने जो भी सबूत गवाह दिए होंगे वो मदन लाल के फेवर में आए, मदन लाल निर्दोष पाया गया और बोला गया कि हाँ भाई मदन लाल तो निर्दोष है। मेरे को बताइए, मदन लाल निर्दोष है, इसका ये मतलब होगा बग्गा सिंह भी निर्दोष है? नो। अगर से को अक्यूज्ड आपका एक्विटल हो जाता है, इसका ये मतलब नहीं है कि मेन अक्यूज भी एक्विटल हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बात समझिए आप, मेरे और अब्बर सर पे दोनों पे इल्जाम लगा, मैं निर्दोष हूं तो इसका ये मतलब नहीं कि अब्बर सर भी निर्दोष होंगे, या अब्बर सर निर्दोष है इसका ये मतलब नहीं कि मैं भी निर्दोष होऊंगा। वही डिसाइड हुआ ये केस में, Bagga Singh versus state of Punjab. Bagga Singh ने पांच महीने तक पैसा जमा नहीं कराया। बग्गा सिंह को बोला ए बग्गा पैसा क्यों नहीं जमा कराया? बोला मैं तो मदन लाल को दे दिया था, मदन लाल से पूछो। मदन लाल से पूछा, कार्रवाई हुई, मदन लाल तो निर्दोष पाया गया। तो मदन लाल निर्दोष है, इसका यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि बग्गा सिंह भी निर्दोष होगा। यही डिसाइड हुआ कि अ मेयर फैक्ट, मतलब सिर्फ इस वाक्य से, इस तथ्य से कि को अक्यूज जो कैशियर है वो एक्विटेड है, मतलब मदन लाल एक्विटेड है, मतलब निर्दोष है, is not sufficient to acquit accused. इससे बग्गा सिंह एक्विटल नहीं होगा। एक्विटल मतलब निर्दोष, मदन लाल एक्विटल है, एक्विटल मतलब निर्दोष है, इसका यह मतलब नहीं है कि बग्गा सिंह भी एक्विटल होगा। बात समझ रहे हैं आप? बस इतना ही इसमें पढ़ना था आपको। सर ये फर्स्ट रिवीजन लेक्चर है क्या? चलिए आइए नेक्स्ट है भैया, ध्यान से सुनेंगे, नेक्स्ट है, आ जाइए। तो इसमें और कौन से एग्जांपल आते हैं सुनिएगा। इसमें इस बार जो मेरे को लग रहा है केस लो आने वाला है वो कौन सा है मैं बताता हूं, लेकिन उसके पहले ध्यान देना। अगर मान लीजिए आप मेरे विल के एग्जीक्यूटर थे, मैंने आपको बोला आप मेरी विल एग्जीक्यूट करो, लेकिन आपने क्या किया, भरोसे की बाप भाई भी हो सकता है। अभी ध्यान से सुनना, आपने भैया ध्यान से सुनना, मेरे भरोसे क्या बाप भाई कर दिया, क्या कर दिया, बाप भाई कर दिया, माँ बहन नहीं, क्या कर दिया आपने, मेरे भरोसे का बाप भाई कर दिया। तो ऐसे केस में ध्यान देना सभी लोग दोस्तों, this is a criminal breach of trust. मैंने तुम्हें भरोसे से दिया था कि भाई आप मेरी क्या करो, मेरी अबे पगला गया, मैंने मैंने आपको भरोसे दिया कि मेरी विल को एग्जीक्यूट करो। मैंने आपको बोला था कि भाई ये वसीयत है, इसको ये इसको देना, ये उसको देना, ये इसको देना, मैंने बोला और तुमने सब खुद नाम कर लिया। What you have done is a criminal breach of trust. Warehouse वाला मैं और दस बार बता चुका हूं यार। अच्छा अब सुनना ध्यान से, मैंने अब्बड़ सर को पचास हजार रुपए दिया, बोला इंफोसिस में लगा दो, बढ़ेगा, बायबैक आया है अठारह सौ पचास का, अभी तो पंद्रह सौ ही चल रहा है, सोलह सौ चार, चौदह सौ कुछ रुपए, महंगा लगा दो इन्फोसिस में, पचास हजार दिया। अब्बड़ सर ने लगा कि मोदी सर लॉस कर बैठेंगे, इन्फोसिस बढ़ेगा नहीं। अब्बड़ सर ने मेरा पैसा पचास हजार विप्रो में डाल दिया, ये सोच के कि मोदी सर ज्यादा कमाए, क्यों इन्फोसिस में ऑलरेडी बढ़ चुका है। अब्बड़ सर ने सोचा आज तो, आज ही तो बढ़ा और क्या बढ़ेगा। अब्बड़ सर ने मेरा पूरा पचास हजार विप्रो में लगा दिया कि मोदी सर इन्फोसिस में खो देंगे, विप्रो में लगाता हूँ ज्यादा कमाएंगे। अब विप्रो में पैसा डूब गया। मेरे को बताओ क्या अब्बड़ सर फोर जीरो फाइव में लायबल है कि नहीं है? फोर जीरो फाइव में अब्बड़ सर लायबल है या नहीं है? फोर जीरो फाइव में अब्बड़ सर लायबल है या नहीं है? तो आंसर इज अब्बड़ सर फोर जीरो फाइव में लायबल नहीं है। Reason is very simple, Abbar sir has acted in a good faith, इनने गुड फेथ में काम किया। लेकिन अब्बड़ सर को मैंने पचास हजार दिया, बोला इन्फोसिस में लगाना, उन्होंने अपने घर के बिजनेस में लगा दिया। Then he is liable under four zero five. अच्छा, घर के बिजनेस में लगाया ये सोच के कि इससे ज्यादा तो मैं अपने बिजनेस में कमा के दे दूंगा, तो ऑनेस्ट इंटेंशन है। देखो इंटेंशन देखी जाएगी। अब कई चमन पूछेंगे कि सर इंटेंशन को प्रूफ कैसे करेंगे, तो वही सबूत गवाह, और प्रूफ करने के लिए और कुछ नहीं रहते, सबूत गवाह के अलावा you have nothing to prove, बराबर है। पार्टी का क्रॉस एग्जामिनेशन, एविडेंसेस देखना, विटनेसेस देखना, यही सही इंटेंशन को गैदर किया जाता है, और कोई आपके पास नया रास्ता नहीं है इंटेंशन को गैदर करने का, बराबर है। चलिए याद रखिएगा, है ना जी, बात समझ रहे हैं? यस, अगर से मान लीजिए मैंने आपको पैसा दिया था, पचास हजार बोला था इन्फोसिस में लगाना, अब्बड़ सर ने कहां लगा दिए? विप्रो में, और अब्बड़ सर ने सही इंटेंशन के साथ विप्रो में लगाया था, लेकिन पैसा डूब गया, तो अब्बड़ सर फोर जीरो फाइव में लायबल नहीं होंगे, लेकिन सिविल केस में लायबल होंगे मेरे को पैसा देने के लिए ना, सिविल केस, सिविल केस में you are right, civil case में ही विल बी लायबल। ठीक है बेटा, चलिए मेरा कमेंट दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है बेटा आपका कमेंट, सब अंधे हैं इधर। चलिए इजी था। सो हम क्या करते हैं, कॉन्फिडेंस से किसी को क्या देते हैं? प्रॉपर्टी। कंट्रोल करता है सामने वाला उस प्रॉपर्टी को, विश्वास से किसी को देते हैं और वो विश्वास हमारा खो देता है। इसमें प्रॉपर्टी मूवेबल भी होती है, इमूवेबल भी होती है। सामने वाला क्या कर लेता है, उस प्रॉपर्टी को यूज कर लेता है अनऑथराइज तरीके से, या तो डिस्पोज कर देता है। बोलो हाँ या ना। दिस वाज सेक्शन फोर जीरो फाइव और उसके, उसकी पनिशमेंट कहां पे थी? फोर जीरो सिक्स, फोर जीरो सेवन, फोर जीरो एट, फोर जीरो नाइन। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है चीटिंग। बोलो क्या है नेक्स्ट? चीटिंग। आइए चीटिंग, गुप्ता जी कहते हैं मजा आ रहा है आज तो बहुत। ऐसा गुप्ता जी क्या कर रहे हो साथ साथ में लेक्चर देखते देखते? <laughs> हाँ गुप्ता जी चलिए, अरे यार क्या हो गया इसको, चलिए भाई आइए, ओके ध्यान देंगे people. Now what is cheating? Cheating क्या है? Cheating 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 cheating, धोखा, ठीक है। सुंदर सुंदर वो हसीना बड़ी सुंदर सुंदर, मैंने देखा जिसे हुआ मैं पागल बस पल भर में। बस बस बस, आ, अभी ध्यान देंगे cheating. Now cheating is what, ध्यान से सुनेंगे पीपल, दिस इज चीटिंग। मैं ये हूं, ये आई एम, आई एम, मैं ये हूं भाई, अपन ये है हमारे पुष्कराज सर, ये है पुष्कराज सर की गर्लफ्रेंड, और ये है आशीष सर। हद करते हो यार। चलिए आइए, ओके आ जाओ। अच्छा व्हाट इज चीटिंग, ध्यान देना। चीटिंग में आप क्या करते हैं, अनफेयर एक्ट करते हैं to gain the advantage over another. You do unfair और dishonest act to gain advantage over the other. मैंने आपसे, आपको बोला 25 दिन में पैसा डबल करके दूंगा, पैसा दो, आप सबने पैसा दिया, मैं पैसा लेके भाग गया, चीटिंग। क्योंकि स्टार्टिंग से ही मेरा इंटेंशन गलत था, समझते हैं। मैंने, मैंने एक लड़की के पास गया, बोला मैं बहुत रईस हूं, मेरे पास बहुत पैसा है, मेरे पास बंगला है, गाड़ी है, घोड़ा भी बढ़िया है। मैं बोला तुम बस एक बार हाँ करो, गाड़ी की सवारी, घोड़े की सवारी, घर की सवारी, सबकी सवारी कराऊंगा। बोले मजा आएगा आपको। लड़की ने शादी के लिए हाँ कर दी, शादी कर दी हमने मंदिर में। जब आई लड़की तो घोड़ा तो था लेकिन गाड़ी नहीं थी, घर जो है वो झोपड़ी थी। मैंने बोला था मैं तुम्हें बड़े बड़े होटल लेके जाऊंगा, झाड़ी में लेके चला गया। तो ऐसे केस में ये क्या है, pure case of cheating. Cheating मतलब आप किसी को कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कराने के लिए जो भी झूठ बोले, कोई अनफेयर एक्ट करे। लाइक मैंने आपको बोला ये फोन असली है, है ना, आईओएस है, आईफोन का है, बढ़िया, आप ले लीजिए, जबकि निकला नकली। तो ये क्या है, चीटिंग। क्या अबे उसकी माँ का, तो ये क्या है, चीटिंग। क्या है ये बताइए, the pure case of what now, cheating. So cheating भैया याद रखना, सभी लोग सारे ध्यान से सुनेंगे, चीटिंग क्या है। सो चीटिंग में आपको याद क्या रखना, पहले मैं वो समझाता हूँ, ठीक है, बाकी बातें आपको सिखाता हूं मैं। पहले याद क्या रखना ये समझो। चीटिंग में इंग्रेडिएंट याद रखना। अक्यूज मतलब जिसपे इल्जाम लगा, must deceive the another. Deceive मतलब चूना लगाता है, डिसीव मतलब चूना लगाता है, मतलब सामने वाले को, सामने वाले का काटता है बेसिकली। तो accused must deceive the other person. आप किसी को डिसीव करते हैं, उसकी वाट लगाते हैं, उसको चूना लगाते हैं, इंटेंशनली ये काम करते हैं। क्या करते हैं? Intentionally. The person who is deceived, मतलब जिसके साथ गलत हुआ है उसको इंड्यूस किया जाता है, मतलब बहकाया जाता है कि तू कोई प्रॉपर्टी दे दे या कोई कार्य कर ले। उसको क्या बहकाया जाता है? तू कोई प्रॉपर्टी दे दे, प्रॉपर्टी में पैसा भी आ सकता है, तू कोई प्रॉपर्टी दे दे, पैसा दे दे, कोई कार्य कर ले। उसको डिसीव किया जाता है कि भैया जो डिसीव हुआ है उसको इंड्यूस, इंड्यूस मतलब बहकाया जाता है कि तू कोई प्रॉपर्टी दे दे या तो कोई पैसा दे दे या कोई कार्य कर ले। और ये सब जो भी काम होते हैं ये कैसे होते हैं? डिसऑनेस्टली फ्रॉडुलेंट तरीके से होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? डिसऑनेस्टली फ्रॉडुलेंट तरीके से। बात समझ रहे हैं? अब चीटिंग में बहुत बड़े सारे एग्जाम्पल दे सकते हैं यार, एक एग्जाम्पल की बात नहीं है, मतलब इसमें तो अनगिनत एग्जाम्पल हो सकते हैं। जैसे समझ लीजिए फॉर एग्जाम्पल हम मेरी दुकान में आए, अब मैं बेचता हूँ, मान लीजिए जीन्स पैंट बेचता हूँ, मैंने आपको कोई पैंट बेच दिया ये बोल के कि भैया एक नंबर है, बढ़िया चलेगी, और पहली धुलाई में वो खता खराब हो गई, तो मैंने चीटिंग की आपके साथ में, ठीक है। ये जनरली मैंने आपको कोई ज़मीन बेचा, ऐसी ज़मीन जो मेरे नाम पे ही नहीं थी, नकली कागज बना के बेचा, चीटिंग का केस है ये। चीटिंग मतलब क्या है भैया कि आप किसी को डिसीव कर रहे हैं, इंटेंशनली डिसीव कर रहे हैं। जो व्यक्ति डिसीव हुआ है, आप उसने, आपने उसे इंड्यूस किया था कि वो कोई एक्ट करे, कोई प्रॉपर्टी आपको दे दे। आप ये सब क्यों करते हैं? डिसऑनेस्टली फ्रॉडुलेंटली। कैसे करते हैं बेटा ये सब? डिसऑनेस्टली फ्रॉडुलेंटली। आपको क्या पॉइंट याद रखना है, ध्यान देना। सो, पहला आप डिसीव कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप? Deceive. What do you mean by deceive? चूना लगा रहे हैं सामने वाले को। क्यों कर रहे हैं ये सब? Intentionally. The deceiving was done intentionally, the act deceiving was done intentionally. जो आपने एक्ट किया वो इंटेंशनली किया। जो पर्सन डिसीव हुआ उसे इंड्यूस किया। इंड्यूस माने, इंड्यूस माने उसे आपने यू नो बहकाया कि वो कोई आपको प्रॉपर्टी दे दे या तो फिर वो कोई एक्ट करे, या तो वो आपको कोई प्रॉपर्टी दे दे या तो फिर वो क्या करे, कोई एक्ट। और ये सब काम आपने फ्रॉडुलेंटली डिसऑनेस्ट तरीके से किया। कैसे किया ये सारा काम? फ्रॉडुलेंटली डिसऑनेस्ट। ये चीटिंग के मेन इंग्रेडिएंट्स है। चीटिंग आ सकता है एग्जाम में, चीटिंग एग्जाम में आ सकता है, याद रखना। चीटिंग के इंग्रेडिएंट आए तो आपको इंग्रेडिएंट में क्या लिखना है? The accused must deceive the other person. बोलिए फिर से, the accused must deceive the other person. The act deceiving was done intentionally. The act deceiving was done intentionally. The person who is deceived should be induced to deliver the property और टू do an act. फिर से बोलो, the person who is deceived should be induced to deliver the property और do an act. फिर से बोलो, the person who is deceived should be induced to deliver the property और टू do an act. ठीक है, है ना? फिर से बोलो, the person who is deceived should be induced to deliver the property और टू do an act. फिर से बोलो, the person who is deceived should be induced to deliver the property और टू do an act. ठीक है, इजी। फिर से बताइए, द पर्सन जो है उसको क्या करते हैं? डिसीव। कैसे करते हैं? Intentionally. The person is deceived should be induced to Is induced to deliver the property और टू डू एन एक्ट, है ना, याद रखना। आप अक्यूज को डिसीव करते हैं, इंटेंशनली डिसीव करते हैं, ठीक है, जो इंड्यूस करते हैं, क्यों करते हैं? टू डिलीवर द प्रॉपर्टी और टू डू एन एक्ट। और ये सब काम करते हैं फ्रॉडुलेंटली, डिसऑनेस्टली। कैसे काम करते हैं ये मेरे को याद करके चाहिए। बोलो accused is, accused must deceive the other person. The act deceiving was done intentionally. The person who is deceived should be induced to deliver the property or to do an act, and such act is done fraudulently or dishonestly. फिर से बोलो, The accused must deceive the other person. The act deceiving was done intentionally. The person who is deceived should be induced to deliver the property or to do an act. The act, such act was done fraudulently or dishonestly. फिर से बोलो, The accused must deceive the other person. The act deceiving was done intentionally. The person who is deceived should be induced to deliver the property or to do an act, or act was done fraudulently or dishonestly. अब बाकी का घर पे कर लेना, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, मैंने आपको एक आर्टिकल बेचा, बोला असली है, नकली निकला, क्या है? चीटिंग, ठीक है, ध्यान देना सभी लोग। मैंने आपको मेरी कार बेचा और बोला कि ये ना 20 का एवरेज देती है, मुझे सही में लगा था 20 का एवरेज देती है, डीजल गाड़ी थी, सही में मुझे ऐसा लगा था 20 का एवरेज देती है, मेरी इंटेंशन सही थी। और मैंने आपको जब बेचा तो बाद में पता चला 20 का एवरेज नहीं देती है। क्या ये चीटिंग है या नहीं है, बताइए। मैंने आपको मेरी कार बेचा, मैंने बोला 20 का एवरेज देती है, आपने मेरे से कार खरीद ली, मेरी इंटेंशन में खोट नहीं था, लेकिन बाद में पता चला 20 का एवरेज नहीं देती है। क्या मैं चीटिंग के लिए लायबल हूँ या नहीं हूँ? तो मैं चीटिंग के लिए लायबल नहीं हूँ। क्यों? क्यों नहीं हूँ? क्योंकि यहाँ पे मेरी इंटेंशन डिसीव करने की नहीं थी, डिसऑनेस्ट नहीं था मैं। लेकिन मेरे को पता है मेरी कार 10 का एवरेज देती है और मैं बोल के बेच रहा हूँ 20 का एवरेज है, तो चीटिंग के लिए मैं लायबल हूँ। समझ रहे हैं? मतलब अगर आपके इन शॉर्ट क्रिमिनल केसेस में कहीं पे भी अगर आपकी इंटेंशन अच्छी है ना, आप लायबल नहीं हो। मेंस रिया का खेल है सब। किसका खेल है सब? मेंस रिया। एक्टस नॉन फैसिट रियम नीसी मेंस सिट रिया, बैठो रिया, बैठो रिया एग्जाम में मत लिख देना, है ना। चलिए याद रखना बेटे। सो याद रखना यहाँ पे सेम हुआ। ए ने जेड को बोला कि भाई सुन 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 सुन, ए ने जेड को क्या बोला, ध्यान देना, A intentionally deceives Z into believe that A means to deliver the property To Z a certain quantity of indigo which he was not intended to deliver. A ने B को Z को बोला मैं तुझे एक प्रॉपर्टी दूंगा, तू खरीदना मेरे से, जबकि वो स्टार्टिंग में ही बेचना नहीं चाहता था। लाइक मान लीजिए मैंने आपसे पैसे ले लिया, मैं बोला फोन लेना मेरे से कल, जबकि मैं फोन आपको बेचना ही नहीं चाहता हूं, तो क्या ये चीटिंग है? यस, क्योंकि मेरा इंटेंशन डिसऑनेस्ट है। बोलो यस और नो। तो यहाँ पे चीटिंग है। लेकिन मान लीजिए मैंने आपसे पैसा लिया, उस समय मैं आपको मेरा फोन बेचना चाहता था, से मैं आपको उस समय प्लांट बेचना चाहता था, लेकिन बाद में नहीं बेच पाया, तो सिर्फ कौन सा केस लगेगा? Breach of contract. मतलब मान लीजिए मैंने आपसे पैसा ले लिया और मैं स्टार्टिंग से ही मेरा फोन आपको नहीं बेचना चाहता था, तो ये चीटिंग है। लेकिन मैंने आपसे पैसा ले लिया और मैं फोन बेचना चाहता था लेकिन किसी कारणवश बेच नहीं पाया, तो कौन सा केस लगेगा? Breach of contract. स्टार्टिंग से नियत में खोट था तो वो चीटिंग है, लेकिन अगर से बाद में आपका वो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं हो पाया तो it's a totally simple case of what? Breach of contract. समझ आ रहा है? दिमाग में जा रहा है? गुड बेटा, good, very good, good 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 good. चलिए ध्यान देना। अच्छा समझ आ रहा है ना? अच्छा ए ने जेड को उल्लू बनाया कि मैंने तो अपना परफॉर्मेंस कर दिया हूं, तू भी कर दे, जबकि ए ने अपना काम नहीं किया था, तो भी चीटिंग है। समझिए, से फॉर एग्जांपल आप किसी दुकान में गए, बोले भैया सौ समोसे लेके आना, आज हमारे घर फंक्शन है। भैया ने बोले ठीक है ला दूंगा। अब आप वापस गए, भैया बोले समोसे लाए नहीं आप, बोले हमारा बंदा निकल गया, लाता ही होगा समोसे। आपने आपने बोले ठीक है ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, आपने पैसे दे दिए, जबकि उसका समोसा गया ही नहीं था और वो फिर दुकानदार भाग गया। तो ये उस क्या किया उसने? चीटिंग। समझ रहे हैं? ओके, नहीं उसने झूठ बोला है ना कि मेरा समोसा बंदा निकल गया है समोसा देने के लिए, डिसऑनेस्ट इंटेंशन से, तो वो चीटिंग में आएगा। यस, याद रहेगा बेटा। चलिए ओके पीपल, गुड। तो आई होप सो आपको समझ में आ रहा है अच्छे से सब कुछ। नेक्स्ट है, नहीं उसके पहले है case law, T R Arya versus state of Punjab का केस है। ध्यान देना इस केस में क्या हुआ। आपको रास्ते में पड़ा हुआ शुभम मोदी का चेक मिला, आपने क्या किया, उसमें शुभम मोदी की नकली साइन करी, अपना नाम लिखा, एनकेश करा लिया। क्या बैंक वाला लायबल होगा? आपको रास्ते में पड़ा हुआ शुभम मोदी का चेक मिला, आपने शुभम मोदी की साइन आती थी कर ली, अपना नाम डाला, पैसे निकाल लिए, और बैंक वाला लायबल होगा या नहीं होगा? तो बैंक वाला लायबल नहीं होगा क्योंकि उसका कोई डिसऑनेस्ट इंटेंशन नहीं है। बैंकर को सिर्फ साइन देखना था, उसने साइन देखा, चेक एनकेश किया। याद रखना बैंक वाला लायबल नहीं होगा क्योंकि बैंक वाले की इंटेंशन गलत नहीं थी, तो बैंक वाला कहीं से कहीं तक लायबल नहीं होगा। समझ आ रहा है ना बेटा? मेरे को चीटिंग के इंग्रेडिएंट्स बता दो, चलो जल्दी से बता दो वाला। Accused must deceive another person. The deceiving was done intentionally. The person who is deceived should be induced to deliver the property or to do an act. The act was done fraudulently or dishonestly. बिना देखे बोलो एक बार। The accused must deceive the other person. The act deceiving was done intentionally. The person who is deceived Should be induced to deliver the property or to do an act. The act done, the act was done fraudulently or dishonestly. ठीक है, इसको याद, इंग्रेडिएंट्स, इंग्रेडिएंट्स पे फोकस करो, ये 403 को, 405 को और ये चीटिंग को। ठीक है, अब ध्यान देना सब लोग। नेक्स्ट आता है चीटिंग बाय पर्सोनेशन। बोलिए क्या आता है बेटा? Cheating by person. सर ये वाला केस सेक्शन चेक वाला 403 में आएगा कि चीटिंग में? नहीं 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 नहीं, मैंने आपका रास्ते में पड़ा हुआ आपको चेक मिला और आपने उसको एंकेज करा लिया, तो ये केस चोरी का है, लेकिन इसमें हम बात कर रहे थे बैंक वाला चीटिंग के लिए लायबल होगा नहीं। आप समझ रहे हैं, यहाँ पे आपका तो पर्सन काम ही नहीं था, है ना। और ऐसे भी कई केस होते हैं जहां पे एक से ज्यादा सेक्शन अट्रैक्ट हो जाए, चीटिंग भी लागू हो जाता है। आपने सुना होगा कई बार इस पे ये वाली 403 की भी धारा लगी है, 405 की भी धारा लगी है, है ना, ये वाली धारा लगी है। तो ऐसा नहीं कि एक ही सेक्शन अट्रैक्ट होता है एट अ टाइम। हो सकता है कि चोरी और क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट एक साथ भी हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। ठीक है, आ जाइए। अब ध्यान देना सब लोग, अब क्वेश्चन वो आपसे स्पेसिफिक पूछते हैं और केस लॉ आएगा तो आपको समझ जाएगा ये कहाँ का है, वो समझ जाता है आराम से, उसमें आप टेंशन मत लो, वो समझ आ जाता है। सर ए पॉइंट वाला केस लॉ बताओ, कौन सा बेटा? ए पॉइंट वाला कौन सा केस लॉ? ये वाला कुछ नहीं है वो। आपने झूठ बोला कि आप सिविल सर्विस में हो, जबकि आप सिविल सर्विस में नहीं थे, आपने झूठ बोला और किसी से पैसा ले लिया, क्या ये भी चीटिंग है? यस। जैसे मैं किसी बैंक में चला गया, अब वही पढ़ा रहा था ना बेटा, तू जल्दी कर दिए, चीटिंग बाय पर्सोनेशन वही पढ़ा रहा हूं मैं। When you pretend to be someone else but you are actually someone else, you pretend to be someone else, आप प्रिटेंड कर रहे हो कि आप कोई और हो, बात समझ रहे हैं? आप प्रिटेंड क्या कर रहे हो कि आप कोई और हो। लाइक मान लीजिए किसी ने, मान सकते हैं, समझ लीजिए आपने क्या किया, एक शुभम मोदी की इंस्टा आईडी बनाई फेक, ठीक है, आइडिया नहीं दे रहा हूं, हाँ ठीक है, आपने शुभम मोदी की एक इंस्टा आईडी बनाई फेक, और उसमें पहले तो 6-7 महीने धमाकेदार मेरी जितनी फोटोज है सब डाल दी तुमने। उसके बाद में क्या किया, बच्चों की रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने लग गए, बच्चों से चैटिंग करने लग गए, बच्चों को ऐसा लगने लगा कि तुम ही शुभम मोदी हो, तुम मेरे से, मैं तुमसे बात कर रहा हूं। अब एक दिन तुमने बोला कि बेटा ऐसी ऐसी अर्जेंसी आ गई है कि मेरे को अर्जेंटली एकदम 10,000 की जरूरत है। बोले कितने की जरूरत है बेटा? 10,000। एक स्टूडेंट निकला दिल का सांप, उसने लगा सर को जरूरत है, निकला रईस, और उसने तुम्हें 10,000 ठट से ट्रांसफर कर दिया। अब ध्यान देना सभी लोग, तुमने मेरा आधार कार्ड पैन कार्ड सब उसको दे दिया, सब सब करके 10,000 ले लिए। अब ध्यान देना सभी लोग, क्या तुम चीटिंग के लिए लायबल हो? यस, तुमने किया cheating by personation. Cheating by personation is you are actually someone else but you pretend to be someone else, like a angel Priya.
एंजल प्रिया, हेलो, मैं प्रिया बात कर रही हूँ। प्लीज़ मुझसे बात करना चाहते हो तो मेरा रिचार्ज कर दो ना प्लीज़। मेरे फ़ोन पे भी पाँच सौ रुपये डाल दो प्लीज़ ना जानो, please Babu. This is cheating by personation. क्या है ये बेटा? Cheating by person, dream girl, cheating by personation. You pretend to be someone else but you are actually someone else and you deceive the other party. Cheating by personation कहते हैं इसको, ठीक है। या फिर you pretend to be someone fictitious person. Fictitious मतलब जो एग्जिस्ट ही नहीं करता। आप बैंक में चले गए और बोले मेरा नाम है रतन लाल। क्या नाम है? Ratan Lal, I am a very rich banker. और आपने अपनी फेक फेक सर्टिफिकेट बना दी, फेक कंपनी बता दी, फेक बैलेंस शीट बता दी, सब फेक। और this is what cheating by personation. याद रखना, you pretend to be rich banker, you pretend to be, you are actually A but you pretend, pretend to be B, so that's a cheating by personation. इसे हम कैसे कहते हैं? Cheating by personation. Okay wonderful. Next भैया ध्यान देना, आ जाइए, चलिए आइए नेक्स्ट बेटा ध्यान देना, पनिशमेंट फॉर चीटिंग। सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। चीटिंग की कितनी पनिशमेंट है? अगर ऐसी चीटिंग है जिससे आप सामने वाले से कोई पैसा ले रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं, तो 420 ही अप्लाई होती है। बोलते हैं ना 420 है ये, मतलब चीटिंग करता है साला, मतलब तुम्हारे को उल्लू बनाएगा ये। जैसे मान लीजिए बोलते हैं ना कि ये दुकान वाला चीटर है, 420 है ये। 420 मतलब जैसे तुम मेरी दुकान है, मेरी सलवार सूट की दुकान है, चाचा 420, तुम आए है ना, आप आए मेरी दुकान और आपने क्या बोला, मोदी सर एक अच्छी सी सलवार सूट दिखाओ, ठीक है। अंजलि आई, बोली अच्छी सी सलवार सूट दिखाओ सर, विशेष को इंप्रेस करना है, ठीक है ठीक है। तो मैंने बोला ठीक है ये लो, ये अच्छी सी है एकदम। बोले मोदी सर ऐसी दिखाओ जो एकदम लंबे समय तक टिके। मैं कहा एक नंबर टिकेगी। बोला एकदम बेस्ट क्वालिटी है। मैं कहा एकदम बेस्ट क्वालिटी है। बोले रेट कितना भी चलेगा। मैं कहा ठीक है। मैंने इनको दे दिया 5000 की ड्रेस और उसकी कीमत 200 रुपए की भी नहीं थी, और इनको पसंद आ गई। मैंने बेच दिया इनको 400 रुपए में, सॉरी 5000 में थी वो एक्चुअली कीमत 200-400 की। अब ध्यान से समझना, ये लेके गए उसको, पहले धुलाई में रंग चला गया, उसके बाद में कपड़ा फटने लग गया, तो ये क्या है? Cheating. This is a cheating. ऐसी चीटिंग को कहते हैं जिससे मैंने उनसे कोई प्रॉपर्टी ले लिया, उनसे पैसा ले लिया, समझ रहे हैं, या कोई वस्तु ले लिया चीटिंग करके, कोई पैसा ले लिया, इसमें मेरे को सजा है 7 साल की जेल और फाइन। सजा कितनी है? 7 साल की जेल और fine. When you are actually someone else, you pretend to be someone else, cheating by personation, 3 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? 3 साल की जेल या फाइन या दोनों। 420 में बच्चे कह रहे हैं मूवेबल इमूवेबल दोनों हो सकती है। हाँ, इमूवेबल में भी चीटिंग हो सकती है, नकली कागज, कागज बना देना, है ना, झूठा दस्तावेज बना देना अपने घर के कि आप उसके ओनर हो, जबकि आप उसके ओनर हो ही नहीं। वहां पे फॉर्जरी का सेक्शन भी अप्लाई होता है और ये वाला भी सेक्शन अप्लाई होता है, दोनों में अप्लाई बोलो। अच्छा, आपको किसी का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना था बट आप सामने वाले का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हो, और उसकी आप भरोसा उसका तोड़ रहे हो। समझते हैं कैसे, आपको मैं समझाता हूं। मान लीजिए से फॉर एग्जांपल कि आप यूनिक एकेडमी में एज अ फैकल्टी आए, क्या है, as a as a faculty आपको अपॉइंट कर लिया गया, ठीक है, है ना, आपको एज अ फैकल्टी अपॉइंट कर लिया गया। टैक्स, एसबीसी, JIGL, कौन से सब्जेक्ट के लिए करें यार, सीलो करोगे बेटा हमारे अब्बड़ सर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए ठीक है, हाँ बस राइटिंग प्रैक्टिस के लिए ठीक है। तो तुम लोग आए राइटिंग प्रैक्टिस के लिए, काय के लिए आए? राइटिंग प्रैक्टिस। बाकी सारे सब्जेक्ट की बुक है ना, देखो यार फैकल्टी हमारी क्या है, सबका घर चल रहा है उससे। अभी ध्यान देना, आइए अभी सुनिए। तो आप जो है आए राइटिंग प्रैक्टिस के लिए, काय के लिए आए? Writing practice, doubt solving session के लिए। काय के लिए आए? बच्चों के डाउट सॉल्विंग सेशन के लिए हमने आपको अपॉइंट किए। पर डाउट एक रुपए, पर डाउट एक रुपए, हजार डाउट के हजार रुपए, और क्या चाहिए लाइफ में। अभी ध्यान देना, तो हमने आपको अपॉइंट किया एज अ डाउट सॉल्विंग, आप प्रैक्टिशनर हो और बढ़िया से ऐसा सॉल्व कर रहे हो। अब आप सुनिए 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 ध्यान से सब लोग। अब हुआ क्या, एक एकदम से आपने यूनिक एकेडमी में देखा एक नोटिस आई हुई है, नोटिस आई हुई है इनकम टैक्स की। अगर 30 दिन के अंदर आपने देखा कि अगर 30 दिन के अंदर इन, यूनिक एकेडमी ने ये इनकम टैक्स का ये पेनल्टी नहीं भरी तो 10% पर मंथ का इंटरेस्ट लगेगा। आपको साफ साफ नोटिस दिख रही है, लेकिन आपने वो जानबूझ के नोटिस जेब में डाल दी, बोले मजा आएगा। क्या बोले? मजा आएगा, लगने दो थोड़ी और इंटरेस्ट, लगने दो पेनल्टी, ठुका हमारे को पैसा कम देता नहीं, नहीं पर डाउट एक रुपया अभी बताते हैं इनको, पर डाउट एक रुपया ना अभी बताते हैं। तुमने जानबूझ के ऐसा किया, तो अब तुम्हें किसी का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना था, बट तुमने उसके साथ गलत किया ताकि उसको लॉस हो जाए सामने वाले को। क्या हो जाए सामने वाले को? लॉस। ऐसे केस में 3 साल की जेल या फाइन है दोनों। मतलब if you are there to protect someone's interest but actually you are not doing your act properly, which results in wrongful loss to the other party, and in such a cases the punishment is 3 years imprisonment or fine or both. तो याद रखना, आपको किसी का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना था बट आप नहीं करते हैं, आपके आपके कोई चीज नॉलेज में थी बट वो आपके जो नॉलेज में आप वो अपने एम्प्लॉयर को नहीं बताते हो, क्यों? ताकि एम्प्लॉयर को लॉस हो जाए। सजा कितनी? 3 साल की जेल या फाइन। इसके अलावा कोई भी चीटिंग हो तो 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। लाइक like, इसके अलावा कोई भी चीटिंग क्या हो सकती है? मैं एक कंपनी में इंटरव्यू के लिए गया, मैंने बोला मैं CS हूँ, जबकि मैं CS हूँ ही नहीं। मैं आ, किसी आप एकेडमी में गया, मैं कहा कि मेरे को पढ़ाना चाहता हूँ, मैं CS हूँ, जबकि मैं CS हूँ ही नहीं। मैंने किसी एकेडमी में बोला कि मैं सीए CS सीए में तीनों हूँ, जबकि मैं कुछ भी नहीं हूँ। ये कोई भी अलावा केस हो गया। मैंने अपनी जिससे शादी करना था उसको बोला मेरे पास ये है वो है ऐसा है वैसा है, शादी करने के लिए तैयार हो जा, मैरिज कॉन्ट्रैक्ट कर ली उसने जब सब सुन के, जबकि मेरे पास सिर्फ एक ही चीज है। <laughs> तो ऐसे केस मतलब प्यार की बात कर रहा था भाई। अभी ध्यान देना, सुनाओ, ध्यान देना। सो इसकी क्या बात है, कितनी जेल? 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। बोलो क्या? 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। याद रखिएगा कि चीटिंग ऐसी है जिससे प्रॉपर्टी डिलीवर हो रही है तो 7 साल की जेल और फाइन, चीटिंग बाय पर्सोनेशन है 3 साल की जेल या फाइन है दोनों। If you are there to protect someone's interest but There is something which is in your knowledge but you don't protect other person's interest which results in wrongful loss to that party, इसकी सजा है 3 साल की जेल या फाइन या दोनों, या फिर इसके अलावा कोई चीटिंग का केस है तो 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए, चीटिंग जिससे प्रॉपर्टी डिलीवर कर रहे हैं, सजा कितनी है? 420, 7 साल की jail and fine. Cheating by personation, imprisonment up to 3 years और फाइन और बहुत, या अप टू है तो आप एक एग्जाम में अप टू ही लिखना, इंप्रिजनमेंट ऑफ 7 ईयर नहीं, इंप्रिजनमेंट अप टू 7 ईयर, और हर जगह अप टू यूज्ड है, हर जगह, हर जगह क्या यूज है? अप टू, तो आप भी एग्जाम में अप टू ही लिखोगे। ठीक है बेटा, ये छोटी छोटी बारीक चीजों पे ध्यान देना। नेक्स्ट है उसके बाद में ध्यान देना, उसके बाद में if you are there to someone's protect the other person's interest, there is something which is in your knowledge but you don't tell the other party which results in wrongful loss to such party, imprisonment up to 3 years और विद फाइन और बोथ। इसके अलावा कोई केस है चीटिंग का? 1 साल की जेल या फाइन या दोनों, 1 साल की जेल या फाइन या दोनों। दीक्षा कहती है सर सेक्शन 403 से 402 तक लर्न करने हैं क्या? हाँ जी करने हैं, लर्न करने हैं। Sir take a test session also this time. Yes we are taking the test session this time and उसका अनाउंसमेंट आज ही आने वाला है। हाँ जी आज टेस्ट का अनाउंसमेंट आने वाला है। चलिए आइए, अच्छा सुनिए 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 दोस्तों, साहिबान कदरदान, यहां तक सब मक्खन जा रहा है कि नहीं? स्मूथली, वेरी स्मूथली, दिमाग में लोड तो नहीं बढ़ रहा है? मशीन सही चल रही है पक्का? ध्यान भटक तो नहीं रहा है? ध्यान देखो, ध्यान नहीं भटकना चाहिए, ठीक है। कई बार हम ना छोटी छोटी चीज को लेकर टेंशन ले लेते हैं और उसके कारण पढ़ाई अफेक्ट होती है। कोई भी छोटी चीज, किसी ने कुछ हमारे बारे में बोल दिया, कोई हमारा किसी से झगड़ा हो गया, किससे बात नहीं हो पा रही है, किसने मैसेज का रिप्लाई नहीं दिया, ठीक है, मैसेज का रूड रिप्लाई दिया, वो किसी और की तरफ भाग गया, ठीक है, या फिर वो कहीं और चली गई, वो उससे ज्यादा बात कर रही है, ये सब मोह माया है। क्या है ये? मोह माया है। अरे बोलो हाँ या ना। ऐसे केस में सिर्फ एक ही चीज बोला करो कि ऐसे केस में जब भी ऐसा लगे तो ऐसा बोला करो, निधि का नाम ना लो दिल बहक जाता है। क्या बोला करो? निधि का नाम ना लो दिल बहक जाता है, ऐसी तैसी कराए वो हमारा क्या जाता है। तो आप अपने वाले को ध्यान में रख के ऐसा बोल दिया करो। चलिए आइए नेक्स्ट आइए, ओके कहीं चलिए ओके आइए, लास्ट वाला केस प्लीज। लास्ट वाला केस कौन सा था? ये वाला कुछ नहीं रे लाला, बैंकर ने चीटिंग, बैंकर ने बैंकर ने चेक को अप्रूव कर दिया, उसमें साइन जबकि ओनर ने नहीं किया था, किसी और ने किया था, बैंकर लायबल होगा? नहीं, क्योंकि बैंकर सिर्फ साइन देखता है, वो ये नहीं देखता साइन किसने किया है। बैंकर की वहां पे डिसऑनेस्ट इंटेंशन नहीं होती, इसलिए बैंकर लायबल नहीं होगा। ठीक है, बस ये याद रखना। चलिए आइए, आ जाओ। एबीसीएल दिवाली बाद स्टार्ट होगा बेटा। Manisha same imprisonment for life वाली सजा है वो, वो अटॉर्नी रहते हैं ना इसलिए। यस लिख सकते हो आप जोशी जी। चलिए आ जाओ, अभी ध्यान देंगे प्लीज सभी लोग। ओके प्लीज पीपल नाउ ध्यान देंगे। नेक्स्ट आ रहे हैं 421 से 424, which is actually not much important sections, आज तक पूछे नहीं गए बट फिर भी पढ़ना है। 421 से 424 पीपल ध्यान देंगे सभी लोग, सबका ध्यान मेरी तरफ आ जाइए सभी लोग। 421, 421, 421 क्या है, इसकी हेडिंग देखना, डिसऑनेस्ट। बेटा रोज की रोज कर रहे हो ना तुम लोग? RTI done, RTI done, limitation, administrative, IPC आधा जितना कल कराया था, रोज की रोज चाहिए। चलिए आइए नेक्स्ट है 421, ध्यान देंगे सभी लोग। Now what is 421 people, please ध्यान देना। 421 इज डिसऑनेस्ट और फ्रॉडुलेंट रिमूवल और concealment of property to prevent distribution among the creditors. Now what exactly is this section 421? Please people ध्यान से सुनिएगा एवरीवन। मैंने आपसे लोन लिया 50 लाख का, कितने का लोन लिया बोलिए? मैंने आपसे 50 लाख का लोन लिया और वो पैसा पूरा खर्च कर दिया, ठीक है, शादी में। काय में खर्च कर दिया? शादी में। शादी में पूरा पैसा खर्च कर दिया 50 लाख, बराबर। अब मैंने आपसे बोला था पैसा लेने आप आ जाना, आप आए, लेकिन आपके आने के पहले मेरे को पता था मेरे पास बहुत सारे एसेट्स हैं, अगर मैंने आपको पैसा नहीं दिया तो आप वो एसेट्स को बेचोगे और अपना पैसा तो वसूल लोगे। मेरे पास जितने एसेट्स थे सबको छुपा दिया, जितने इमूवेबल प्रॉपर्टी थी मेरी कम दाम में दोस्तों को बेच दिया, बोला बाद में वापस ले लूंगा। जब तुम आए बोले मोदी सर पैसा दो, मैंने कहा पैसा तो खर्च हो गया। बोले एसेट्स बेच के पैसा दो, मैंने कहा मैं गरीब हूं, मेरे माँ बाप मेरे को गरीब जन्म दिए, ठीक है। मैंने कहा मेरे पास तो पैसा है ही नहीं, चेक कर लो मेरा घर, घर भी बिक गया, मेरे पास कुछ भी पैसा नहीं है, सब खत्म हो गया, लुट गए, बर्बाद हो गए, मैं भी और तुम भी, ठीक है। तो मैंने ये एसेट्स को बेच दिया, छुपा दिया, क्यों? ताकि क्रेडिटर्स को मैं चूना लगा दूं, ताकि क्रेडिटर्स को डिफ्रॉड कर दूं। And in such a cases you are liable under 421, which results in imprisonment of up to 2 years or fine or both. So what you do in 421, ingredients ही याद रखना बस, कि आप क्या करते हो, जो अक्यूज्ड है मतलब जिस पे इल्जाम लगा है वो कोई प्रॉपर्टी कंसील मतलब छुपा देता है, रिमूव डिलीवर मतलब किसी को दे देता है, ट्रांसफर कर देता है, बिना एडिक्वेट कंसीडरेशन के करता है। What do you mean by that? कम दाम में बेच देता है। क्यों कम दाम में बेच रहा है? ताकि कम पैसा आएगा, कम पैसा आएगा तो क्रेडिटर को नहीं दे पाऊंगा पैसा। क्यों कर रहा है ये सब? ताकि क्रेडिटर्स को वो प्रिवेंट कर पाए लीगल डिस्ट्रीब्यूशन, ताकि क्रेडिटर्स को ना दे पैसा, इसलिए वो ये सब कर रहा है। और ये सब काम वो फ्रॉडुलेंटली डिसऑनेस्टली कर रहा है। इसकी सजा है दो साल की जेल या फाइन या दोनों। इसमें वो जानबूझ के इंसॉल्वेंट बनना चाह रहा है, जानबूझ के, ताकि वो क्रेडिटर्स को पैसा ना दे पाए। बात समझ रहे हैं? अरे बढ़िया से, अरे इससे अच्छी सुनो ना, लोग ऐसा दिमाग नहीं लगा सकते क्या? मान लीजिए आज मेरे पास क्रेडिट लिमिट है अच्छी, मैं बैंक से ले सकता हूँ लोन, मैंने बैंक से ले लिया दो करोड़ का लोन, आज मेरे पास थी क्रेडिट लिमिट, ले लिया। उसके बाद में मेरे पास जितनी प्रॉपर्टी थी सब बेच बाच के नक्की कर दिया। बैंक वाले आए मेरे पास, बोले पैसा दे रहे भदवे, मैंने बोला एक रुपए नहीं है रे भदवे, बोला एक रुपए नहीं है मेरे पास। बोले तेरी एसेट्स बेच, बोला नहीं है। बोले सोना चांदी गहना नहीं है, कुछ नहीं है चड्डी के अलावा, वो भी तुमको दे दूं, बोलो। <laughs> उसमें भी छेद है, कह रहा है तूने कब देखा? <laughs> अभी ध्यान देना है, चलिए ध्यान देना ये। सो एनीवे, सो बेसिकली <laughs> अभी ध्यान देना सारे, ठीक है। सो नाउ ध्यान देना सारे सभी, ओए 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 everyone, the now the thing is people, now the thing is कि ऐसे केसेस में आपने क्यों किया ये सब? ताकि आप बैंकर को पैसा ना दे पाओ, ताकि आप क्रेडिटर्स को डिफ्रॉड कर दो। And in such a cases you are liable with imprisonment of two years और फाइन और बोथ। सो याद रखना कि accused remove, conceal, transfer the property without adequate consideration, he do so to prevent the legal distribution among the creditors. He do it with the dishonest and fraudulent intention. He is liable with the punishment of imprisonment of up to two years or fine or both. क्या करता है अक्यूज? रिमूव करता है, कंसील करता है, डिलीवर करता है property without adequate consideration. The intention is to prevent the legal distribution among the creditors. The intention is to what? Prevent the legal distribution among the creditor. He does it with the intention of fraudulent in-, intention, dishonest intention, liable with the imprisonment of two years or fine or both. बोली हाँ या ना? सेक्शन कौन सा है? Section 421. The accused, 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 remove, conceal, transfer the property without adequate consideration. He do so to prevent the legal distribution among the creditors. He does it with the fraudulent or dishonest intention. बोल, फिर से बोलना साथ में। The accused क्या करता है? Remove, conceal, deliver the property without adequate consideration to prevent the legal distribution among the creditors. He does with the dishonest or fraudulent intention. है ना? सजा कितनी? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है?
पढ़ने आए हो ना यहाँ पे मैडम, आपको बोल रहा हूं ध्यान दो। चलिए okay. So accuse, remove, conceal और transfer the property without adequate consideration to prevent the legal distribution among the creditors, ठीक है। एंड डिसऑनेस्टली, फ्रॉडुलेंटली ये सारे काम होते हैं। सजा कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? आयुष कहता है विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन मतलब सर कुछ ना कुछ कंसिडरेशन में देगा ही ना, फ्री में ही, फ्री में नहीं देगा ना। आयुष मेरी एक करोड़ की प्रॉपर्टी अगर पांच रुपए में देता हूं तो ये भी विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन ही है। दस रुपए में देता हूं तो भी विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन ही है। बात समझ रहे हो आयुष? ओके आयुष, आप इंटेंशन को समझो, ठीक है। ये आयुष वही है, वैसी जैसे लड़कियां शब्द पकड़ लेती है ना, इंटेंशन नहीं समझ रही है, शब्द पकड़ लेती है। क्या पकड़ ले रही है? शब्द, शब्द पकड़, भावना को समझो यार, फीलिंग्स को समझो। शांताबाई को नहीं, मतलब अंदर की भावना को समझो, बाहर वाली भावना नहीं, अंदर की भावना को समझो आप। चलिए आइए, चलिए भाई आ जाइए, अभी ध्यान से सुनेंगे। चलिए सुनिए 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 सभी लोग। तो अक्यूज क्या करता है? रिमूव कर रहा है, कंसील कर रहा है, प्रॉपर्टी को डिलीवर कर रहा है without adequate consideration to prevent the legal distribution among the creditor. कैसे काम कर रहा है? फ्रॉडुलेंटली, डिसऑनेस्टली। सजा कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। हाँ या ना? बेटा ईबीसीएल की बड़ी डिमांड आ रही है यार, क्या बात है। ईबीसीएल भैया दिवाली के बाद शुरू करेंगे, टेंशन ना लो, ठीक है, टेंशन ना लो। आइए ओके बच्चों ध्यान देंगे। नेक्स्ट है 422, ध्यान देंगे। नेक्स्ट कौन सा है? 422। You have means to return the loan but you are not availing such means. You have means to return the loan but you are not availing such means fraudulently to prevent the to prevent the legal distribution among the creditors. This is 422. लिख लो, लिख लो। When a person has means to return the loan, when person has means to return the loan, लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो, जल्दी से लिखो, लिखते लिखते याद हो जाएगा इसलिए लिखा रहा हूं। When person has means to return the loan, बोलते बोलते लिखो, तुम मत बोलो, हाँ बोलिए। When person has means to return the loan but he does not avail such means, but he does not avail such means, but he does not avail such means to prevent legal distribution among the creditors, to prevent the legal distribution among the creditors, to prevent the legal distribution among the creditors, to prevent the legal distribution among the creditors. When person has means to return the loan but he is not availing such means or he does not avail such means to prevent the legal distribution among the creditors.
Is punishable with imprisonment of imprisonment up to punishable with imprisonment up to 2 years or fine or both. Imprisonment up to 2 years or fine or both. मतलब क्या है चाचा इसका? मतलब यह है, when person has means to return the loan but he does not avail such means to prevent legal distribution among the creditors. आपके पास सुविधा है, साधन है देने का, बट दे नहीं रहे हैं। साधन है देने का बट साधन दे नहीं रहे हैं। तो मैं तो कोई ढूंढ रहा था, ठीक है। क्या है आपके पास? साधन। यू हैव साधन, सोर्स, साधन, जरिया देने का है, बट वो जरिए को यूज ना करना है। साधन, लेकिन साधन का इस्तेमाल ना करना। बोलो क्या? साधन है बट साधन का इस्तेमाल। राम गोपाल, ये सब तेरी तरफ इशारा कर रहे हैं, बोल रहे हैं साधन का इस्तेमाल नहीं कर रहा है। है तेरे पास साधन पैसा लौटाने का, तो सबका पैसा लौटाना। चलिए याद रखना। So an person have means to return the loan but he is not availing such means. समझते हैं, मेरे को आशीष सर को 10 लाख रुपए देने हैं, मेरे पास डीमैट अकाउंट में 20 लाख के शेयर पड़े हैं, अभी बेचूंगा तो पैसा मिल जाएगा 2 दिन में, मैं दे सकता हूं आशीष सर को पैसा, बट मैं वो मीन्स का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं। और आशीष सर को बोल रहा हूं मेरे पास नहीं है पैसे, नहीं है पैसे। वो दोस्त होते हैं ना, कहीं पैसे होते हैं, खाना खाने जब बिल की बारी आती है तो यार आज नहीं लाया यार पैसे, यार आज नहीं लाया यार पैसे, यार आज नहीं है यार पैसे, तू दे दे नेक्स्ट टाइम देता हूँ यार, होते हैं ना। या फिर जानबूझ के फोन स्कैन करते हैं, गलत वाली पिन डाल देते हैं, यार फेलियर आ रहा है यार, क्या आ रहा है? फेलियर आ रहा है यार, ये तो फेलियर आ रहा है। क्यों ऐसे करती है क्या तू गौरी? बच्चे तेरी तरफ इशारा कर रहे हैं सब कि गौरी ऐसे करती है, पैसे बचाती है गौरी। गौरी ऐसे करती है सीरियसली? अच्छा गौरी यार तेरे से ही उम्मीद नहीं थी यार। तो भैया बात ऐसी है कि ऐसे केसेस में, ऐसे केसेस में भी 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। मतलब you have means to return the loan, आपको लोन लौटाने का तरीका है आपके पास, जरिया है, बट आप उस जरिए का इस्तेमाल नहीं करते हैं। सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा है 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। Section 422, you have means to return the loan. हाँ वही मैं बोलूं, अभी तक किसी का क्वेश्चन नहीं आया। भावना कह रही है सर ऊपर वाला भी तो ऐसी था। नहीं, पहले वाले में आप प्रॉपर्टी छुपाते थे या कम दाम में बेचते थे, यही था। और यहां पे आपके पास तरीका है लौटाने का, बट तरीका यूज नहीं कर रहे हो। पहले फोर्ट, हाँ उसी टाइप का है जाने मन, लेकिन समझो अब बात को, दोनों के फर्क समझो ना। मेरे को बोलने दोगे तो मैं बताऊंगा ना भावना, आप भी बोलोगे तो कैसे समझोगे? समझो बात को। आपके पास पैसा, पैसा लौटाने का साधन है, मतलब आपके पास डीमेट में शेयर पड़े हैं, हो सकता है आपको किसी से लेने के हैं पैसे, लेकिन आप उस साधन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो पैसा लौटाने के लिए, तो वो 22 है। लेकिन आपके पास कोई प्रॉपर्टी है पड़ी हुई, उस प्रॉपर्टी को छुपा देते हो या वो प्रॉपर्टी कम दाम में बेच देते हो ताकि क्रेडिटर को पैसा ना मिल पाए, तो 421 है। दोनों का इंटेंशन सेम है, क्या? क्रेडिटर को डिफ्रॉड करना। दोनों का इंटेंशन सेम है, क्रेडिटर को डिफ्रॉड करना। सजा दोनों की सेम है, 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। नेक्स्ट है 423। 423 कहता है जब भी आप डीड ऑफ ट्रांसफर बनाते हैं, कोई घर खरीदते हैं, गाड़ी खरीदते हैं, घोड़ा खरीदते हैं, तो जब भी आप खरीदते हैं कोई घर, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, और उसमें झूठ लिखते हैं कंसिडरेशन के बारे में, आपने 2 करोड़ का घर खरीदा, जानबूझ के अग्रीमेंट 1 करोड़ का बनाया और बाकी का 1 करोड़ कैश में दे दिया। आपने 2 करोड़ का घर लिया लेकिन आपने 1 करोड़ रुपए का 1 करोड़ का कैश में दे दिया पेमेंट और 1 करोड़ का अग्रीमेंट दिखाया। इसकी सजा है 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। बहुत लोग ऐसा करते हैं, बहुत गलत बात है। कौन करता है? मैंने जिंदगी में आज तक ऐसा कभी नहीं किया। मैंने आपको बताया ना, मैं इतना निष्ठाचारी हूं कि अगर मैं सिग्नल तोड़ दूं और पुलिस वाला खड़ा होना तो दूसरे दिन जाके फाइन देके आता हूं। चलिए ओके, आइए <laughs> आइए भाई, अभी ध्यान देंगे। सो नाउ ध्यान देंगे, 423 क्या कहता है? 423 कहता है, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। बच्चे बोलेंगे इसको निष्ठाचारी नहीं क्यूटिया बोलते हैं। <laughs> चलिए आ जाओ, अभी ध्यान देना। 423, सभी लोग ध्यान से सुनना। व्हाट इज 423? 423 कहता है if you if you are executing any kind of sale deed या any kind of transfer deed, मतलब ऐसा कोई डीड, मतलब अग्रीमेंट बना रहे हैं जिससे आपका घर ट्रांसफर हो रहा है, घर मिल रहा है, घर जा रहा है, बेच रहे हो, खरीद रहे हो, और उसमें आप झूठ लिखते हो, फॉल्स, मतलब झूठ लिखते हो, या तो कंसीडरेशन के बारे में या तो person who is going to use it उसके बारे में, या तो बेनिफिशियरी झूठा बताते हैं या तो कंसीडरेशन, या तो क्या झूठा बताते हैं बेनिफिशियरी, या तो क्या, क्या झूठा बताते हैं कंसीडरेशन। सजा है 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। फिर से बोलो, 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। फिर से बोलिए, 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। ठीक है मुस्कान, यस मुस्कान, अभी तक के जितने चैप्टर्स हुए हैं संडे को सबका ऑडियो बुक मिल जाएगी मुस्कान आपको, just be relax for it. Section 423 क्या कह रहा है बोलिए? अगर आप सेल डीड कर रहे हैं और उसमें झूठ बोल रहे हैं, किसके बारे में? कंसीडरेशन के बारे में या तो बेनिफिशियरी के बारे में। सर कंसीडरेशन का तो समझ गया, दाम कम बता रहे हैं ताकि स्टैम्प ड्यूटी कम जाए, लेकिन सर बेनिफिशियरी झूठा क्यों बताते होंगे, मैं समझाता हूं। आशीष सर ने घर खरीदा, मेरे नाम से खुद यूज कर रहे हैं, क्यों? ताकि इनकम टैक्स की नजरों में ना आए।
समझ रहे हैं? तो इसलिए ऐसे केस में याद रखना लाला कि बेनिफिशियरी झूठा बताते हैं या कंसिडरेशन झूठा बताते हैं, सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। वंडरफुल। नेक्स्ट है 424। 424 is 421 plus 422 minus intention to defraud creditor plus any dishonest intention. Sir maths हो गया तो गणित में मेरा कमजोर था, अभी भी है <laughs> नहीं, अभी अभी अच्छा हो गया। अभी मैं सिखाता हूँ ना नेट ऑन, नेट ऑन फंड कैसे निकालते हैं एसबीसी में। <laughs> आपको भी मतलब इजी है। चलिए आइए, ओके। <laughs> अभी वो सेटिंग में मजा आता है जब सिखाऊंगा, पार्ट बी में आएगा वो। चलिए आइए, ओके। सेक्शन 424, 424 कहता है आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, ध्यान देना, आप उसे छुपा देते हैं या रिमूव कर देते हैं, है ना, आप उसे छुपा देते हैं या रिमूव कर देते हैं, या फिर आपको किसी को पैसा देना है, है ना, आपको किससे पैसा लेना है, मिंटू से, आप उस पैसे को रिलीज कर देते हैं, आप सामने वाले को बोलते मत दे, किसी भी डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ में, तो आपको सजा है 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। समझते हैं? 421 था, अगर आप कोई प्रॉपर्टीज कंसील करते हैं, रिमूव करते हैं क्रेडिटर को डिफ्रॉड करने के लिए, तो 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। 422 था कि आप you have means to return the loan but you are not availing such means to defraud the creditor, तो भी 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। 423 था कि झूठ बोलना, जब आपने कोई अग्रीमेंट किया उसमें झूठ बताया, कंसीडरेशन मतलब दाम कितना वो झूठा बताया, या फिर जो यूज करने वाला है उस चीज को उसका नाम झूठा बताया, तो 2 साल की जेल या फाइन या दोनों 423 में। 424 है कि अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी आप उसे छुपा देते हैं या रिमूव कर देते हैं, या फिर आपको किसी से पैसा लेना है बट उस पैसे को आप सामने वाले के लिए माफ कर देते हो, बोलते मत दे मेरे को अब्बर सर से पैसे लेने हैं 10 लाख, मैं बोलता मत दो वो पैसा, या फिर मुझे कोई, मेरे पास कोई प्रॉपर्टी मैं उसे छुपा देता हूँ या उसे रिमूव कर देता हूँ किसी भी डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ, किसी भी डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ, तो 424 है। सर ये 424 एक्चुअली 421 और 422 जैसा लग रहा है, यस, लेकिन 421 और 422 का ऑब्जेक्टिव था क्रेडिटर को डिफ्रॉड करना, 424 का ऑब्जेक्टिव कुछ भी हो सकता है डिसऑनेस्ट, कोई भी डिसऑनेस्ट या फ्रॉडुलेंट ऑब्जेक्टिव हो सकता है, कोई भी एनी फ्रॉडुलेंट और डिसऑनेस्ट। सरकार को बेवकूफ बनाना हो सकता है, बात समझ रहे हैं, सरकार को बेवकूफ बनाना हो सकता है, किसी लॉ से बचना हो सकता है, समझ रहे हैं। तो याद रखना 424 है कि अगर कोई प्रॉपर्टी को छुपा देते हैं, रिमूव कर देते हैं, या फिर कोई किसी से डिमांड क्लेम लेना उसको माफ कर देते हैं, मत दे पैसा, किसी भी फ्रॉडुलेंट डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ, तो ऐसे केस में सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। फिर चलो सजा कितनी है? 2 साल की जेल या फाइन या दोनों। फिर चलो सजा कितनी है?
दो साल की जेल या फाइन या दोनों। आइए, वेरी गुड, वंडरफुल पीपल, आप लोग एकदम सही जा रहे हो, एकदम अच्छे से जा रहे हो, आ जाओ, चलो वंडरफुल। मानसी कह रही है सब धनिया पुदीना हो गया बेटा, लहसुन और अदरक भी कर देते हैं, आ जाओ साथ में मिलके, मतलब रिवीजन के साथ आ जाओ, सब लहसुन अदरक भी कर देते हैं आपके लिए। सुनिए, सबसे पहला 421 क्या था, रिवाइज करा देता हूं बेटा, टेंशन मत लो। 421 से 422 बहुत ईजी है, बहुत आसान है, याद रखो बस। आप पहले हिंदी में बोलता हूं फिर इंग्लिश में बोलता हूं। अक्यूज मतलब जिस पे इल्जाम लगा, कोई प्रॉपर्टी को कम दाम में बेच देता है या कोई प्रॉपर्टी को छुपा देता है। क्यों छुपाता है, क्यों कम दाम में बेचता है? ताकि क्रेडिटर को डिफ्रॉड करे। 421। 422 है आपके पास पैसा लौटाने का तरीका है, बट वो पैसा लौटाने का तरीका आप यूज नहीं करते हो, तो 422। ठीक है, आप कोई सेल डीड करते हो, मतलब कोई घर खरीदते हो बेचते हो, उसमें दाम झूठा बताते हो, या फिर बेनिफिशियरी मतलब जो घर खरीद रहा है उसका नाम झूठा बताते हो। 423 सजा कितनी? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। ठीक है, अब 424 देखना, आप कोई प्रॉपर्टी छुपा देते हो, बेच देते हो, या फिर आपको किसी से पैसा लेना है, you have to take some demand claim, but आप उसे रिलीज माफ कर देते हो, मत दे पैसा भाई, किसी भी डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ, किसी भी डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ। तो कौन सा सेक्शन है? 424। चारों की सजा सेम है, दो साल की जेल या fine, imprisonment up to two years और फाइन और both. So if accused remove the property, conceal the property without adequate consideration to prevent the legal distribution among the creditor, then in such a cases he is liable with the punishment up to 2 years or fine or both. If you have me means to return the loan but you are not availing such means to prevent the legal distribution among the creditor, then also imprisonment is up to 2 years or fine or both. If you if you execute any sale deed and you write false statement about consideration or beneficiary, then also the you are liable with the imprisonment up to 2 years or fine or both. If you conceal some property or transfer it, or you have to take some demand, you have some demand or claim, but you release such demand or claim with any fraudulent or dishonest intention, then also imprisonment up to 2 years or fine or both. बस चार सेक्शन है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मेरे को लगता है मैंने बहुत समय इसमें दे दिया जो नहीं देना चाहिए था, बट एनीवे फॉर्जरी पे आते हैं। आइए किस पे आते हैं बेटा? फॉर्जरी। हैकर मैन लिखता है sir can you please block me, why not? कर दिया बेटा, <laughs> सही में कर दिया मैंने। चलिए आ जाओ ना, ध्यान नहीं आ जाइए, चलिए आ जाओ। ओके Sir can you please block me. Puneet Wadhwa लिखते हैं सर ये 421 से 424 बोरिंग है। अच्छा ठीक है, चलिए आ जाइए। नेक्स्ट है फॉर्जरी। कौन सा बेटा? फॉर्जरी। आ जाओ। गुप्ता जी लिखते हैं सर सारा मजा चला गया बट समझ आ गया सब। हम्म, ठीक है गुप्ता जी। आइए नेक्स्ट है फॉर्जरी। नाउ क्या है बेटे? फॉर्जरी। फॉर्जरी क्या है? झूठे डॉक्यूमेंट बनाना। माँ बाप की नकली साइन करिए कभी मार्कशीट में? ऐसी थोड़ी बड़े हुए हैं सर। आपको क्या लग रहा है यहां तक ऐसी पहुंचे? हमने तो CSEET में भी चीटिंग की थी सर। नहीं की थी? नहीं की थी। अच्छा ठीक है चलो गुड। पक्का नहीं किए थे ना? अच्छी बात है, गुड। चीटिंग करना बुरी बात है ऐसा। चलिए आइए फॉर्जरी। फॉर्जरी मींस, भैया ध्यान दो, फॉर्जरी मींस कोई फॉल्स डॉक्यूमेंट या फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाना या उसका कोई पार्ट बनाना। ठीक है, ठीक है। Issue ji 424 is nothing but 421 plus 422। 421 और 422 का ऑब्जेक्टिव था क्रेडिटर को डिफ्रॉड करना। 424 का कोई भी डिसऑनेस्ट ऑब्जेक्टिव हो सकता है, बस इतना याद रख लेना, दैट्स इट बेटा। आइए अब ध्यान से सुनना सभी लोग, सभी लोग ध्यान सुनेंगे। केस लॉ लर्न करने, हाँ जी हाँ। गौतम लिखता है इतना इजी लगने लगा हूं, JIGL तो नहीं हूं। क्या बात है, वाह क्या बात है जाने मन। सर यूनिक में सीए फाइनल के क्लास नहीं होते क्या? प्लीज टेल मी, हमारे कजिन को लगाने हैं। बेटा ऑफिस में कॉल कर लो एक बारी। चलिए आ जाइए। फॉर्जरी बच्चे पूछ रहे हैं, आज तक नहीं पूछा, पूछा हुआ है। अच्छा ध्यान देना, what is forgery people, please ध्यान से सुनना। Forgery means executing false document और फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। आप क्या कर रहे हैं? कोई फॉल्स डॉक्यूमेंट बना रहे हैं या कोई फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बना रहे हो आप। झूठा दस्तावेज बनाना, झूठा इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाना। What you do is execute a false document और what you do is a you execute a electronic false electronic record. ठीक है बेटा, ऑनलाइन बुक, ऑनलाइन वालों को भी बुक मिल, ऑडियो बुक मिल जाएगी, उसकी टेंशन मतलब पढ़ाई पे ध्यान दो। हाँ जी, फॉल्स डॉक्यूमेंट बनाना, फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाना, समझते हैं? मैंने CS का मेरा सर्टिफिकेट जो है वो फ्रॉड बना दिया। क्या बना दिया भैया?
फ्रॉड्यूलेंट मैंने भैया याद रखना मेरा cs का सर्टिफिकेट बना दिया, ठीक है, फ्रॉड्यूलेंट, सब उसमें झूठ झूठ लिख दिया, कोई भी चीज सत्य वाली लिखी नहीं, जो भी लिखा सब कैसा लिखा, झूठा झूठा नकली cs का सर्टिफिकेट। cs वीएस थोड़ी हूं मैं, तुम सबको बेवकूफ बना दिया कि मैं cs हूं और cs नहीं हूं, और मैंने झूठ झूठा झूठा डॉक्यूमेंट बना लिया। ये institute of company secretaries of India झूठा, सर्टिफिकेट ऑफ मेंबरशिप झूठा, सब this is to certify that झूठा। CS Shubham Modi of Balaghat was झूठा, was admitted as an associate of ICSI on fifth day of January 2018। ये सब झूठ झूठ बना लिया, ये इनकी साइन भी नकली कर दिया, ये नकली साइन भी नकली कर दिया, ये देखो नकली तो लग भी रही है, क्यूआर कोड नहीं हो सकता, ये सब लगा दिया मैंने। और ये मेंबरशिप नंबर 54101। अच्छा मान लीजिए अगर मैंने ऐसा कर दिया, मान लीजिए कि मैंने ये जो बनाया ये झूठा बना दिया, जस्ट एक समझ लीजिए कि मैंने ये झूठा बना दिया, ऐसे केसेस में this is known as what, forgery. ऐसे केसेस में हम इसको क्या कहते हैं, फॉर्जरी कहते हैं। याद रखिएगा इसको हम कहते हैं फॉर्जरी। याद रखना बच्चा, इस पर्टिकुलर चीज को कोई भी झूठा फॉल्स डॉक्यूमेंट बनाना, फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाना, इससे हम फॉर्जरी कहते हैं, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, फॉर्जरी कहते हैं। अच्छा याद रखना बेटा सभी लोग, फॉर्जरी जो है इसकी सजा, मतलब फॉर्जरी का इंटेंशन क्या होगा, फॉर्जरी का इंटेंशन होगा किसी को डैमेज पहुंचाना, किसी को इंजरी पहुंचाना। मैं कोई झूठे डॉक्यूमेंट क्यों बनाऊंगा किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए, सीधी सी बात है। आप कोई झूठे डॉक्यूमेंट क्यों बनाओगे किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए, आपका इंटेंशन होगा किसी को नुकसान पहुंचाना। सर कैसे नुकसान पहुंचाना होगा समझते हैं। जैसे मान लीजिए आपने क्या किया दोस्तों, कोई झूठा सर्टिफिकेट बनाया कि आप ऑथराइज सेलर हैं किसी प्रोडक्ट के, जबकि आप ऑथराइज सेलर थे नहीं, तो ये भी फॉर्जरी है, नकली सामान बेच के आकर किसी को इंजरी पहुंचा दी। या फिर कोई क्लेम पाना, टाइटल पाना हो सकता है, मैंने नकली डॉक्यूमेंट बना दिया कि मैं इस जगह का ओनर हूं, नकली टाइटल पा लिया, है ना। मैंने कोई नकली डॉक्यूमेंट बना लिया जिससे मैं किसी पर्सन को उसकी प्रॉपर्टी से सेपरेट कर रहा हूं। मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट, गवर्नमेंट ने बोली हम उसी को कॉन्ट्रैक्ट देंगे जिसको पांच साल का एक्सपीरियंस हो, मैंने नकली सर्टिफिकेट बना लिया जिसमें मेरे को पांच साल का एक्सपीरियंस दिखा रहा है, ठीक है। आप कोई फ्रॉड करना चाहते हो उसके लिए आपने नकली डॉक्यूमेंट्स बना लिए। ये सब केसेस में अगर आप कोई भी false document, false electronic record बना लेते हैं, then this is known as forgery. क्या कहते हैं इसको? फॉर्जरी। इसकी सजा है दो साल तक की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है बेटा? दो साल तक की जेल या फाइन या दोनों। So whenever you execute a false document और a false electronic record with the following objectives, either to cause damage और injury to the party, और to support any claim और टाइटल, और to separate a person from his property, और to enter into implied और एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट, और टू कमिट अ फ्रॉड। प्लीज इसको याद करना है अभी के अभी। फॉर्जरी 463 सेक्शन है। सेक्शन कौन सा है? 463, 463 फॉर्जरी का सेक्शन बोलिए 463। वंस मोर, कौन सा सेक्शन है? 463। फॉर्जरी क्या है? फॉल्स डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट करना, फॉल्स इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड एग्जीक्यूट करना। क्यों? Either to cause a damage or injury to any person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. फिर सब क्यों करते हैं ये सब?
To cause a fraud or injury to any person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. फिर से बोलिए, क्यों करते हैं ये सब? To cause a damage or injury to a person or property, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, to commit a fraud. फिर से बोलिए, to cause a damage or injury to public or any person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. फिर से बोलिए, to cause a damage or injury to public or person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. फिर से बोलिए, to cause a damage or injury to public or person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. फिर से बोलिए, to cause a damage or injury to public or a person, to support any claim or title, to separate a person from his property, to enter into express or implied contract, or to commit a fraud. In such a cases, सजा कितनी? दो साल की जेल या फाइन। ठीक है, अब एक केस था Balbir Kaur versus state of Punjab का, यह आया हुआ एग्जाम में। Balbir Kaur versus state of Punjab का केस है। क्या था इस केस में, ध्यान देना। एक लड़की इंटरव्यू देने जाती है ईटीटी टीचर बनने के लिए। ईटीटी टीचर बनने के लिए एक लड़की जाती है इंटरव्यू देने ईटीटी टीचर बनने के लिए, और एक सर्टिफिकेट दिखाती है। सर्टिफिकेट दिखाती है, वो रहता है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। क्या रहता है बेटा? Experience certificate. उसमें वो दिखाती है कि उसने एक स्कूल में काम की थी कुछ साल, और उसका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देती है। वो स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं था, लेकिन सर्टिफिकेट में कहीं नहीं लिखा हुआ था कि स्कूल रिकॉग्नाइज है। ठीक है, स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं था, और सर्टिफिकेट में भी ऐसा झूठ नहीं लिखा था कि स्कूल रिकॉग्नाइज्ड है, झूठ नहीं लिखा था। सर्टिफिकेट सिर्फ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट था, सिर्फ बताया गया था ये स्कूल में उसने काम किया है, स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं था। सर्टिफिकेट ने भी कहीं नहीं लिखा कि स्कूल रिकॉग्नाइज्ड है। जहां वो इंटरव्यू देने गई उन्होंने केस कर दिया कि इसने हमें रॉन्ग फैक्ट बताए हैं, इसने हमें झूठ बोली है, इसने बताई है कि ये स्कूल में काम करी है जबकि स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं है। क्या ये फॉर्जरी है या नहीं है? फॉर्जरी है या नहीं है? तो बोला गया ये फॉर्जरी नहीं है बिकॉज वो लड़की ने कुछ भी झूठा डॉक्यूमेंट नहीं बनाई। अगर वो बताती कि स्कूल रिकॉग्नाइज्ड है जबकि स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं होता तो फॉर्जरी होती, लेकिन उसने सिर्फ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दिखाई थी, स्कूल रिकॉग्नाइज नहीं था। उसने भी ये नहीं बताई कि स्कूल रिकॉग्नाइज्ड है, उसने सिर्फ अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दिया बंदी ने। तो भैया वो बंदी एकदम निर्दोष है, वो बंदी बिल्कुल भी सजा उसको नहीं मिलेगी। रीजन इज वेरी सिंपल, ये फॉर्जरी की डेफिनेशन में नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे फॉल्स डॉक्यूमेंट ही नहीं बनाया गया है। There is no false document executed. So जब फॉल्स डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ है तो सजा कैसी ना। तो वही जो केस था उसको खारिज कर दिया गया, कॉश कर दिया गया। क्या कर दिया गया? कॉश। स्टैम्प एक्ट का रिवीजन होगा, बिल्कुल होगा, वाई नॉट, हंड्रेड परसेंट होगा। ठीक है, चलिए ओके, याद रहेगा।
चलिए ओके सर, अगर आपने प्रॉपर्टी रजिस्टर की थी तो पता चलेगा, और अगर आपने उसे बेचा और बंदे ने रजिस्टर नहीं किया तो पता चलेगा ना आपके पास प्रॉपर्टी है। तो कई बार ऐसा होता है कि झूठे डॉक्यूमेंट बना देते हैं प्रॉपर्टी के, एक ही प्रॉपर्टी होती है लेकिन उसके दो कागज बन जाते हैं, मेरी है ये मेरी है। तो ऐसे केस में फॉर्जरी, एक तो झूठा है, अब एक प्रॉपर्टी है दो डॉक्यूमेंट है, एक तो झूठा है। अभी हमारे रिलेटिव के साथ हुआ, उन्होंने घर खरीदा और जिस बंदे से खरीदा उसने वही घर किसी और को भी बेच रखा है। समझ रहे हैं आप, दो लोगों को घर बेच दिया। अब, अब, अब रजिस्ट्री भी दो बार हो गई, मतलब हैरानी की बात। तो भैया अब ये, ये ऐसे केसेस होते हैं, ऐसे केसेस होते हैं जब एक ही प्रॉपर्टी है कागज दो हैं, ये बोल रहा है मैं भी ओनर हूँ, ये बोल रहा है मैं भी ओनर हूँ, तब दिक्कत राइज होती है। ठीक है, एक्शन होगा, कोई तो होगा झूठा फॉर श्योर, या ओनर झूठा होगा जिसने पहले अगर बेच चुका है फिर दूसरी बार क्यों बेचा उसी प्रॉपर्टी को, तो ओनर लायबल होगा। ठीक है, समझ रहे हैं आप? तो पता तो चल ही जाता है वो बाद में, लेकिन टाइम लगता है, फिर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, वो वाली कहानी हो जाती है। चलिए, तो याद रखना बेटा, फॉर्जरी में आप क्या एग्जीक्यूट करते हैं? कोई भी फॉल्स डॉक्यूमेंट या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। इंटेंशन क्या है? किसी को डैमेज पहुंचाना, इंजरी पहुंचाना, कोई टाइटल पाना, किसी को उसकी प्रॉपर्टी से सेपरेट करना, कोई कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना या कोई फ्रॉड करना। सजा कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। सजा कितनी है? एक नंबर। नेक्स्ट है defamation. People, defamation, defamation, defamation. Defamation is section 499। Section कौन सा है? 499। Now what is defamation? ध्यान देना। वाह, defamation is to harm the reputation of a person intentionally, है ना? टू हार्म, ये आप क्या करते हैं? कुछ इंप्यूटेशन या एक्विजिशन करते हैं, कुछ इंप्यूटेशन या एक्विजिशन करते हैं, किसी पे इल्जाम लगाते हैं, किसी के बारे में कुछ बोलते हैं और उससे उसकी रेपुटेशन को हार्म करते हैं। That is what defamation. That is what बेटा, जानबूझ के। क्या से करते हैं ये? जानबूझ के करते हैं भैया ये सब। ये जो भी आप हरकतें कर रहे हैं ये क्यों कर रहे हैं? जानबूझ के कर रहे हैं ताकि किसी का नाम खराब कर दें हम। इसे कहते हैं डिफेमेशन। क्या कहते हैं लाला? किसी के कैरेक्टर के बारे में गलत बोल देना, ठीक है, किसी के कैरेक्टर के बारे में गलत बोल देना। जैसे कि क्लास वालों ने राम गोपाल वर्मा के बारे में फैलाया हुआ है, क्लास वालों ने राम गोपाल वर्मा के बारे में गंदा, इसका कैरेक्टर गलत बताया हुआ है राम गोपाल वर्मा का, सब इसके बारे में गलत गलत बोला हुआ है, इसकी छवि जो है 377 वाली दिखाई गई है। तो ये सब जो कैरेक्टर राम गोपाल वर्मा के बारे में गलत गलत सब दर्शाया है भूषण ने खासकर, ठीक है, तो है कि नहीं? सही बोला ना? है ना? अरे साले <laughs> मैं तेरे को बचा रहा हूँ तो मेरा ही नाम लगा रहा है। So section 499, what you exactly do, ingredients याद रखने हैं।
आप किसी के बारे में कुछ बोलते हैं, इम्प्यूटेशन या अक्यूजिशन, इल्जाम लगाते हैं, बोल के या लिख के या इशारों में या कुछ दिखा के, visual representation, either by spoken words और रिटन और बाय साइंस और बाय विजुअल रिप्रेजेंटेशन। आप किसी के बारे में इंप्यूटेशन या एक्यूजिशन करते हैं और ये सब दिखाते हैं किसी थर्ड पार्टी को। मैं, मैं प्रतीक को ही बोलूं तेरे कैरेक्टरलेस है तो ये डिफेमेशन नहीं है, लेकिन मैं दुनिया वालों को बता रहा हूं प्रतीक कैरेक्टरलेस है तो ये डिफेमेशन हो सकता है, अगर वो कैरेक्टरलेस नहीं है तो। झूठ बोलना इज डिफेमेशन, हाँ या ना? नहीं है तो मैंने आपसे पूछा कब? अच्छा फिर ठीक है। अभी ध्यान देना, इंप्यूटेशन और एक्विजिशन क्यों करते हैं? टू हार्म द रेपुटेशन। क्यों करते हैं ये सब? टू हार्म द रेपुटेशन। हम ये सब क्यों करते हैं? To harm the reputation of a person. हम इन, इसलिए करते हैं ताकि किसी की रेपुटेशन खराब हो जाए। सो याद रखना, डिफेमेशन सुनने ऐसा लगता है बच्चों को ये तो हमें आता है, छोड़ देते हैं इसको, इसमें है ही क्या, टू हार्म द रेपुटेशन। लेकिन चाचा एग्जाम में पूरे इंग्रेडिएंट्स लिखने पड़ेंगे और फिर फटती है, फिर एक ही लाइन याद आती है डिफेमेशन की, to harm the reputation of person. आगे क्या लिखेंगे नहीं पता। ऐसे केसेस में ये याद होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, डिफेमेशन के इंग्रेडिएंट याद करेंगे। क्या है डिफेमेशन? एंड इंप्यूटेशन और अक्यूजिशन। बोलो क्या है? एंड इंप्यूटेशन और अक्यूजिशन। कैसे किया? बाय वर्ड्स, स्पोकन और रिटन, बाय साइन और बाय विजुअल रिप्रेजेंटेशन। बोलो डिफेमेशन में हम क्या करते हैं? इंप्यूटेशन और अक्यूजिशन बाय वर्ड, स्पोकन और रिटन और बाय साइन और विजुअल रिप्रेजेंटेशन। किसको करते हैं? किसी थर्ड पार्टी को। इंटेंशन क्या है? To harm the reputation. Nikhil कह रहे हैं सर बहुत सारे में इंप्रिजनमेंट दो साल तक की है तो याद कैसे करना है? तो अच्छा है ना, सबकी एक समान है तो ज्यादा अच्छा है, याद हो जाएगा, आप रिवीजन करते करते चलो हो जाएगा। अच्छा डिफेमेशन की सजा भी वही है, दो साल की जेल या फाइन या दोनों। याद रखना, इंप्यूटेशन करते हैं या अक्यूजिशन करते हैं, कैसे करते हैं? बाय वर्ड्स, ओरल और रिटर्न, बाय साइन और बाय विजुअल रिप्रेजेंटेशन। किसको करते हैं? टू थर्ड पार्टी को। और इंटेंशन क्या है? To harm the reputation of person. ठीक है, क्या क्या डिफेमेशन में आता है पहले वो देखते हैं, बट उसके पहले एक और बार बोलो क्या करते हैं? इंप्यूटेशन और अक्यूजिशन बाय वर्ड्स, स्पोकन और रिटन और बाय साइन और बाय विजुअल रिप्रेजेंटेशन। किसको करते हैं? किसी थर्ड पार्टी को। To harm the reputation of person, to harm the reputation of person. Wonderful. क्या क्या डिफेमेशन में आता है? पहला, कोई व्यक्ति मर गया और उसकी फैमिली वालों के सामने उसके बारे में गलत बोलना। ठीक है, जैसे मान लीजिए से फॉर एग्जाम्पल कि हम सबके बीच में प्रतीक नहीं रहा, ठीक है, हम सबके बीच में क्या नहीं रहा, प्रतीक नहीं रहा, हम गए, मानसी गई, बोली क्या कैरेक्टरलेस पर्सन था यार, है ना, उसके घर वालों को बोल रही है एक नंबर का ठरकी था, हर लड़की पे लाइन मारता था, है ना, और एक ही पे लाइन मारता था, ऐसा ही है, ठीक है। <laughs> अच्छा ध्यान देना, आ जाए। तो बहुत ही कैरेक्टरलेस पर्सन था, ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद घंटों घंटों किसी से बात किया करता था, किसी को बाइक में घुमाया करता था, और वो अलग अलग, है ना, सही बोल रहा हूँ क्या? अच्छा सही बोल रहे हैं, ठीक है। अच्छा तो ये जो है, हम मानसी गई और मानसी घर वालों को क्या कर रही है, हर्ट कर रही है, ऐसी ऐसी बातें कर रही है घर वालों को, घर वालों को दुख हो रहा है, हमारा बेटा ऐसा नहीं था। बोले सिगरेट फूका करता था, दारू पिया करता था, गांजा फूका करता था, है ना, मारा मारी करता था, बहुत ठरकी था। अब आप कोई व्यक्ति डिसीज है, उसके बारे में यू आर सेइंग समथिंग जिससे उसकी फैमिली की फीलिंग हर्ट हो रही है। किसकी फीलिंग हर्ट हो रही है? फैमिली की या रिलेटिव्स की। ऐसे केसेस में भी याद रखना वो डिफेमेशन में आएगा। अगर वो व्यक्ति वैसा नहीं था और उसके मरने के बाद भी आप उसके बारे में झूठ झूठ बोलते हैं, इंप्यूट करते हैं, कुछ बोलते हैं उसके बारे में जिससे फैमिली की फीलिंग्स हर्ट होती है, है ना, तो ऐसे केसेस में, ऐसे केसेस में ये भी डिफेमेशन में आएगा, ये भी डिफेमेशन में आएगा, याद रखना। ये भी किस में आएगा बेटा? ईश्वरी झा कहती है राम प्र-, प्रतीक को मत बोलो। क्यों बेटा? ऑलरेडी बुकड है बेटा। आज अब्बड़ सर सो गए हैं क्या? कहाँ हो सर जी आप? मतलब मेरे को भगाना चाहते हो सालों, बेशरम, आज तो और ज्यादा पढ़ाऊंगा। अभी ध्यान देना, आ जाइए, सुनिए ध्यान से। सो ध्यान देना सभी लोग, पीपल सुनिए सुनिए ध्यान से। सो आप क्या करते हो, किसी की, किसी की फैमिली या फिर नियर रिलेटिव्स को हर्ट करते हो कोई मरे हुए पर्सन के बारे में बोल के। So that is what defamation. Next है, ध्यान देना, आप किसी ग्रुप के बारे में गलत बोलते हो, किसी ग्रुप के बारे में गलत बोलते हो, लाइक like किसी ने सिर्फ यूनिक की फैकल्टीज को टारगेट किया, यूनिक के स्टूडेंट्स को टारगेट किया सिर्फ, तो this is a also a defamation. ऐसा नहीं कि अकेले व्यक्ति को होता है, it can be for association also, समझ रहे हैं? किसी ने सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ बीजेपी पार्टी को डिफेम किया, समझ रहे हैं, ठीक है। किसी ने सिर्फ और सिर्फ सिर्फ अभी मान लीजिए से फॉर एग्जांपल अपने अरविंद केजरीवाल को डिफेम किया, ठीक है, तो या नहीं डिफेम किया, डिफेम वो सिर्फ पार्टी को डिफेम किया, एक्सेप्शंस हैं बहुत सारे, वो आगे देखेंगे, पर आपने सिर्फ किसी ग्रुप को डिफेम किया, वो भी डिफेमेशन में आता है, यस। अच्छा, किसी को सार्किज्म या आयरोनिकली डिफेम करना, वो भी डिफेमेशन में आता है, यस। जैसे मैंने कहा क्लास से कैमरा चोरी हुआ, तो हमने कहा प्रसन्ना तो चोर हो ही नहीं सकता, ये तो चोर हो ही नहीं सकता, नहीं प्रसन्ना सबसे अच्छा आदमी है, ये तो चोर हो ही नहीं सकता, किसने चोर बोला, किसने चोर, चोर ये हो ही नहीं सकता। इंटेंशन क्या है बोलना कि यही चोर है, आयरोनिकली बोलना, ये भी डिफेमेशन में आता है, यस। सार्कज्म में बोलना, समझ रहे हैं, आयरोनिकली बोलना, ये भी डिफेमेशन में आता है। अच्छा सुनिए, ध्यान देना सारे, सभी लोग, ठीक है, सभी लोग ध्यान से सुनना प्लीज। आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, ए क्या कर रहा है, जेड को बोल रहा है, जेड एक ऑनेस्ट आदमी है, वो कभी वॉच चुरा ही नहीं सकता। इंटेंशन क्या है कि जेड ने ही वॉच चुराया, क्या ये डिफेमेशन है? ए क्या कर रहा है, जेड को बोल रहा है कि जेड वॉच चुरा ही नहीं सकता। ए जेड को बोल रहा है जेड तो वॉच चुरा ही नहीं सकता, बहुत ऑनेस्ट आदमी है। इंटेंशन क्या है कि जेड ने ही वॉच चुराई है। ये डिफेमेशन में आएगा? यस, ये डिफेमेशन में आएगा। नेक्स्ट है, ए ने, बेटा ध्यान दे, ए ने बी की वॉच चुराया और ए से पूछा किसने वॉच चुराया गया, मतलब ए से पूछा गया किसने बी की वॉच चुराया, तो ए ने सिर्फ इशारा कर दिया जेड की तरफ, क्या ये भी डिफेमेशन में हो सकता है? यस। सार्कज्म में बोलना इज आल्सो डिफेमेशन, सिर्फ इशारा करना। मेरे से पूछा गया किसने कैमरा चोरी किया, मैंने ऐसे इशारा कर दिया, क्या ये भी डिफेमेशन में आ सकता है? Yes. This is by sign, this is by sign. और लास्ट होता है बाय पिक्चर। मैंने एक पेंटिंग बनाया जिसमें प्रसन्ना कैमरा चोरी करके लेके जा रहा है, क्या ये भी डिफेमेशन में आ सकता है? यस। ठीक है, सो याद रखना डिफेमेशन जो है लाला, सभी लोग ध्यान देंगे, आपको डिफेमेशन में इंग्रेडिएंट याद रखना है। सबसे पहले इंग्रेडिएंट क्या है? इंप्यूटेशन और accusation by word spoken, written, by sign और विजुअल रिप्रेजेंटेशन। किसको करते हैं? थर्ड पार्टी को। इंटेंशन क्या है? To harm the reputation of person. Intention क्या बेटा? To harm the reputation of person. याद रखना, इंप्यूटेशन करते हैं by word spoken, oral, written, by visual representation. Third party को करते हैं। इंटेंशन क्या है? To harm the reputation of person. सजा कितनी है? दो साल की जेल या फाइन या दोनों। इसके बहुत सारे एक्सेप्शंस हैं, ठीक है, एक्सेप्शंस आज पूरे हो नहीं पाएंगे, वो कल पढ़ेंगे, लेकिन एक चीज हो पाएगी आज, वो है डिफेमेशन के टाइप्स। डिफेमेशन दो टाइप्स के हैं, कौन कौन से? आप जा सकते हो, कौन से हैं? लायबल और स्लेंडर। कौन से बोले हो? लायबल और स्लेंडर। अगर आपने किसी को परमानेंट फॉर्म में डिफेम किया तो लायबल। मैंने किसी को डिफेम किया वीडियो बना के, मैंने किसी, मैंने बायोपिक बनाया सोमिल सर की, किसकी बायोपिक बनाया? सोमिल सर की, और मैंने दिखाया कि उन्होंने हर स्टैंडर्ड में गर्लफ्रेंड बदले हैं, गांजा फूके हैं, क्लास में आते समय सुबह सुबह सात बजे छह बजे गांजा फूक के आए, गंदी छवि दिखाया उनकी बायोपिक में, जबकि वो ऐसे नहीं है। तो ऐसे केसेस में ये कौन सा डिफेमेशन है? लायबल। बात समझ रहे हैं? Liable, liable means permanent form में डिफेम किया, वीडियो बना के, लिख के, प्रिंटिंग करके, पेंटिंग बना के, तो ये लायबल है। बोल के, इशारों से, जेस्चर्स से डिफेम किया तो स्लेंडर। किसकी सजा ज्यादा होगी? लायबल। किसकी सजा कम होगी? स्लेंडर। समझ आ रहा है? हमेशा याद रखना, लायबल की सजा होगी ज्यादा, स्लेंडर की सजा होगी कम। ठीक है, चलिए बाकी बातें कब करेंगे? कल। धन्यवाद, शुक्रिया बहुत बहुत। सुनो, कल डिफेमेशन के टाइप्स करेंगे और कल हम जनरल एक्सेप्शंस भी करेंगे, कल हम जनरल एक्सेप्शन भी करेंगे। ये दोनों हम खत्म करेंगे 45 मिनट्स में या मैक्सिमम 50 मिनट में, और कल नया एक शुरू करेंगे। ठीक है, नया कौन सा करेंगे? कोई ऐसा करते हैं जो एक घंटे में हो जाए।
चलो देखते हैं। A under a bona fide belief that certain property belong to him, purchaser also same belief that purchase the property from A. The real owner was seized. खुशी ऐसे केस में ना चीट, मतलब ये क्रिमिनल केस नहीं लगेगा, ठीक है, क्रिमिनल केस नहीं लगेगा, कोई इंटेंशन सही थी, ठीक है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होगा, ठीक है, क्रिमिनल केस नहीं लगेगा इस पे, याद रखना, ठीक है बेटा। ओके बच्चा, चलो देखते हैं फिर नया चैप्टर। चलो थैंक यू, बाय बाय। सर किसी ने असली प्रॉपर्टी ओनर की डेथ बता के अपने नाम करवा ली प्रॉपर्टी तो क्या होगा? चीटिंग आमिर, आमिर फिर वो चीटिंग का केस लगेगा, ठीक है आमिर, ओके ओके वी विल, आप देखते हैं ना बेटा बाद में। शगुन, शगुन बेटा सिर्फ 403 में मूवेबल आएगा, इमूवेबल नहीं आएगा, क्योंकि आप इमूवेबल चीज की चोरी नहीं कर सकते, सिर्फ 403 में, बाकी हर जगह दोनों आते हैं शगुन, ठीक है ओके। चलिए wonderful. Sir cheating of personation में सेक्शन 146 लिखा है और पनिशमेंट में 1419। बेटा 416 में उसको एक्सप्लेन किया आकांक्षा, और 419 में उसकी पनिशमेंट है, ठीक है आकांक्षा। ओके गाना सुनना है, गाना सुनाते हैं, चलो प्यारा सा गाना सुनाते हैं। देखो गाना सुनेगा मोटे, फिडिशियरी रिलेशन मतलब होता है relationship of trust and confidence, ठीक है मोटे, बोल कौन सा गाना सुनेगा? दर्शन रावल का, चलो ठीक है दर्शन रावल को सुनाता हूँ, चल सुनाता हूँ मोटे गाना, वो गाना सुनाते हैं मोटे को आज। यह है पीसफुल हग, सुनो गाना सुना दे, हट बीच से हट, गाना सुना दे मेरे को, हट मोटे यहां से निकलो, go get out of the class. अभी अभी तो मिले थे फिर जुदा हो गए, क्या थी मेरी खता तुम सजा हो गए, मुझे खोने के बाद एक दिन तुम मुझे याद करोगे, फिर देखना मिलने की मुझसे तुम फरियाद करोगे, मुझे खोने के बाद एक दिन तुम मुझे याद करोगे।
फिर देखना मिलने की मुझसे तुम फरियाद करोगे। मुलाकातें अधूरी रही, मुकम्मल करूंगा ये वादा रहा। तन्हाइयों से भी मैं तेरी बातें करूंगा ये वादा रहा। तेरा जिक्र जिस पे हुआ न हो, मेरे पास ऐसा लम्हा न हो। मैंने जिसमें तुझको मांगा नहीं, मेरे लब पे ऐसी दुआ न हो। बाखुदा मुझे खोने के बाद एक दिन तुम मुझे याद करोगे। फिर देखना मिलने की मुझसे तुम फरियाद करोगे। चलिए bye, tata, take care, okay bye. क्या मोटे स्टैंड टुगेदर, क्या स्टैंड टुगेदर
हमेशा खड़े रहे।
ऐसा, गुड। चलिए बाय पीपल, टेक केयर।
सर, आईपीसी का बैच शुरू था ना?
हम्म।